हेलो बच्चों, कैसे हो सब? तो GuruNEETi cum previous year papers for JEE Mains 2021 के इस सेशन में बेटा हम यूनिट नंबर जो नाइन जो थी, जिसमें ELECTROSTATICS AND GRAVITATION को हम कवर कर रहे थे, उसका फर्स्ट पार्ट हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके थे और अब सेकंड पार्ट पर अपन आगे बढ़ेंगे। फर्स्ट पार्ट के अंदर हमने क्वेश्चन नंबर वन टू फोर्टी थ्री तक डिस्कस किए थे और सेकंड पार्ट में बेटा फोर्टी फोर से आगे कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं questions. Question number forty four, in free space a particle A of charge one microcoulomb is held fixed at a point P. Another particle B of the same charge and mass 4 micro kg, okay, is kept at a distance of 1 mm from P. If B is released, then its velocity at a distance of 9 mm from P is, ठीक है, तो 1 माइक्रोकूलम चार्ज है पार्टिकल ए का, है ना, और पार्टिकल बी जो है उसका भी सेम चार्ज है। इसका मतलब अगर मैं चार्ज ए का क्यू कंसीडर कर लूं और बी का भी क्यू है, बी का मास आपको गिवन है बेटा, और इनिशियल सेपरेशन जो है वो कितना है, are not मान लीजिए, ठीक है। और जैसे आप इसको रिलीज करोगे, अच्छा ए जो है वो फिक्स्ड है, वो मूव नहीं कर सकता, है ना, वो फिक्स्ड है। तो जैसे ही आप इसको रिलीज करोगे, ड्यू टू रिपल्सिव फोर्स जो चार्ज क्यू है वो इस डायरेक्शन में मूव करना स्टार्ट कर देगा। तो चार्ज क्यू जो है मूव कर रहा है और किसी पोजीशन पे आएगा तो उसकी आपको स्पीड फाइंड आउट करनी है। हालांकि वो पोजीशन आपको दे रखी है, पार्टिकल ए से उसकी जो डिस्टेंस है वो नाइन एम एम हो जानी चाहिए, ठीक है, और नाइन एम एम राइट। तो पहले are not था तो अब नाइन are not हो जाएगा बेटा, नाइन are not. तो अब हमें यहाँ पर वेलोसिटी पूछी है, तो इस क्वेश्चन को बहुत ही सिंपली आप सॉल्व कर सकते हो using mechanical energy conservation law बेटा। तो इनिशियली अगर हम देखें तो दोनों चार्ज की जो एनर्जी आएगी that is K Q into Q, right, मतलब क्यू स्क्वायर हो जाएगा बाय are not, ये पोटेंशियल एनर्जी आ गई। काइनेटिक एनर्जी की बात करें पार्टिकल की, तो इनिशियली आपने उसको रेस्ट से रिलीज किया था बेटा, तो रेस्ट से रिलीज किया था तो उसकी काइनेटिक एनर्जी कितनी है, जीरो है। और जब इस पोजीशन पे आएगा चार्ज पार्टिकल तो उसकी काइनेटिक एनर्जी हो गई half M V square, and potential energy K Q Q naught, sorry Q naught नहीं, K Q into Q by nine R naught, ठीक है। तो ये एनर्जी के लिए मैंने इक्वेशन लिख दी यहाँ पर, है ना। इसको नेक्स्ट पेज पे लेके चलते हैं हम, ओके ठीक है। तो नेक्स्ट पेज पे चलें तो K Q square by R naught और इस तरफ आ गया K Q square by nine R naught, इसको इस तरफ लेके आएंगे तो one minus one by nine मतलब एट बाय नाइन, तो वैल्यू आ जाएगी eight by nine K Q square by R naught is equal to half M V square, है ना। ये वैल्यू आ चुकी है हमारे पास। हमको यहाँ पर v की वैल्यू कैलकुलेट करनी थी, तो v की वैल्यू के लिए हमें, अ, q की वैल्यू चाहिए एट बाई नाइन, k की वैल्यू हम जानते हैं nine into ten to the power nine, q की वैल्यू वन माइक्रोकुलाम थी, तो वन माइक्रोकुलाम मतलब ten to the power minus six का स्क्वायर करोगे तो ten to the power minus twelve हो जाएगा, by R naught. Are naught पहले कितना था, वन एम एम था, राइट, फिर नाइन एम एम हो, हो गया, है ना। चलो चेक कर लेते हैं एक बार। तो ये इनिशियल जो सेपरेशन था that is one M M और फिर नाइन एम एम हो जाता है, इसका मतलब are not की जो वैल्यू है वो वन एम एम के इक्वल है और जो मास है फोर माइक्रो के जी के इक्वल है, राइट। तो चलिए आ, देखते हैं। तो यहाँ पर eight by nine K Q square by R naught, R naught की जो वैल्यू है that is one M M, मतलब ten to the power minus three, right, metre में, is equal to half M, M है four micro K G, right, micro मतलब ten to the power minus six into V square. अब इस इक्वेशन को सॉल्व करना है थोड़ा, ठीक है। तो ये ten to the power minus six है, तो ये ten to the power minus six बचेगा इस तरफ, राइट। ये ten to the power minus three है, तो ये अगेन अगर देखा जाए तो ten to the power minus three बचेगा यहाँ पर। ये minus three ten to the power minus three, तो ये सिक्स बचेगा यहाँ पर, ठीक है। तो इसको इस तरफ देखा जाए तो नाइन से नाइन कैंसिल आउट हो गया, फोर से फोर, तो यहाँ पे टू बचेगा, two into two four, four into ten to the power six आ गया वी स्क्वायर की वैल्यू। तो वी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, two into ten to the power three. तो काफी सिंपल सा क्वेश्चन था ये, है ना। तो चलो नेक्स्ट पेज पे चलते हैं, हम पिछले पेज पे चलते हैं। चलो, तो इसका आंसर बेटा हमारे पास आ जाएगा सेकंड ऑप्शन, ठीक है। काफी सिंपल सा क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट पेज पे चलें। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है 45। आपको डायपोल गिवन है, dipole moment P vector equals to minus P naught x cap. तो पी वेक्टर आपको गिवन है, is kept at the origin, the potential and the electric field due to this dipole on the axis at a distance d are respectively. आपको पोटेंशियल पूछा है, आपसे इलेक्ट्रिक फील्ड पूछा है, दोनों की वैल्यू पूछी है आपसे, राइट। और डायपोल को हमने एक्स एक्सिस के अलोंग रखा है बेटा, क्योंकि यहां से क्लियरली इस इक्वेशन में नजर आ रहा है P vector equals to minus P naught x cap है बेटा। तो अगर मैं यहां पर फ्रेम बना लूं बेटा, ये वाला डायरेक्शन वाई है, ये वाला डायरेक्शन एक्स है, तो जो डायपोल है minus P naught x cap मतलब डायपोल मोमेंट बेटा कुछ इस तरफ है, तो पी वेक्टर एक्शन में देखा जाए तो इस तरफ आ रहा है minus P naught x cap. और हमसे पूछा है वाई एक्सिस पर बताइए पोटेंशियल और इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू कितनी, वो भी डी डिस्टेंस पर, वाई एक्सिस पर बेटा।
तो ये इक्वेटोरियल पोजीशन आ गई इस डायपोल के लिए, और हमें अच्छे से मालूम है कि इक्वेटोरियल लाइन पर बेटा जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है वो पी वेक्टर के जस्ट अपोजिट होता है। तो इस पॉइंट पर अगर आपसे इलेक्ट्रिक फील्ड पूछे तो एकदम जस्ट इसकी अपोजिट डायरेक्शन में आएगा ई वेक्टर। और ई वेक्टर का जो मैग्नीट्यूड है, मैग्नीट्यूड की अगर हम बात करें that is K P by R cube, और आर यहाँ पे कितना है, डी है ना, तो डी क्यूब आ गया। लेकिन अगर डायरेक्शन वाइज अगर बात करें तो माइनस आ जाएगा, क्योंकि पी वेक्टर इस तरफ है तो पी वेक्टर का जस्ट अपोजिट होता है बेटा, तो E vector is equal to minus of K P, ठीक है। तो पी वेक्टर और के की value one upon four pi epsilon naught और डी क्यूब। तो यहां पर लास्ट में भी आ रहा है, फर्स्ट वाले ऑप्शन में भी आ रहा है, लेकिन अगर आपसे पोटेंशियल की बात करें बेटा तो डायपोल के इक्वेटोरियल लाइन पर देखा जाए तो पोटेंशियल की वैल्यू हमेशा क्या रहती है बेटा, जीरो होती है, क्योंकि पोटेंशियल की वैल्यू कितनी होती है, K P cos theta by R square. तो K P cos theta, theta की वैल्यू कितनी यहाँ से 90 है, देखो डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन से है ना, थीटा 90 यहाँ पर, तो कोस 90 जीरो हो जाएगा। तो इक्वेटोरियल लाइन पर पोटेंशियल की वैल्यू जीरो होती है बेटा, और जीरो केवल और केवल इन दो ऑप्शन के अंदर है, लेकिन यहाँ पे माइनस पी वेक्टर, इसका मतलब करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, फोर्थ हो जाएगा, ठीक है। तो ये था सिंपल सा क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें बेटा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन रीड कीजिए आप अच्छे से। Uh, shown in the figure is a shell made of conductor. It has inner radius A and outer radius B and carries charge Q. At its center is a dipole P vector as shown in this case. तो आपको एक शेल दे रखा है, इसकी कुछ थिकनेस भी है बेटा, है ना, थिकनेस uh, है इसकी, inner radius suppose A consider कर लीजिए, वैसे दे रखा है ए, और आउटर रेडियस जो है ये बी के इक्वल है बेटा। इसके अंदर एक डायपोल रखा हुआ है, डायपोल मोमेंट पी वेक्टर है, और आपको करेक्ट ऑप्शन इसमें बताना है। चलिए देखते हैं फर्स्ट ऑप्शन क्या कह रहा है यहाँ पर। <clears throat> First option, okay, first option थोड़ा मिसिंग हो गया। Surface charge density on the inner surface of the shell is zero everywhere. इसमें फर्स्ट ऑप्शन थोड़ा मिस हो चुका है बेटा। फर्स्ट ऑप्शन मैं बता देता हूं। फर्स्ट ऑप्शन है surface charge density on the inner surface of the shell is zero everywhere, ठीक है, जीरो एवरीवेयर। तो <clears throat> इनर सरफेस पे जो चार्ज डेंसिटी है या चार्ज डेंसिटी जो है वो हर जगह जीरो रहेगा, ये पूरी तरह से सही नहीं है। ऐसा क्यों? क्योंकि जो इनर सरफेस है बेटा, ये इनर सरफेस मैंने ड्रॉ किया अंदर वाली, और डायपोल जो है पी वेक्टर इस तरफ है, तो इस तरफ माइनस क्यू आ जाएगा और इस तरफ प्लस क्यू आ जाएगा, पेयर ही तो होता है डायपोल। तो माइनस क्यू और प्लस क्यू के कारण बेटा यहां पर अगर देखा जाए इसकी इनर सरफेस पे पक्का यहां पर कहीं ना कहीं प्लस चार्ज आएगा हल्का फुल्का, यहां पर माइनस चार्ज आएगा। तो अगर आपसे कोई कहे कि यहां पर इनर सरफेस पे charge, total charge definitely zero है, क्योंकि वैसे देखा जाए तो चार्ज नहीं है यहाँ पर, राइट। जितना चार्ज यहाँ पे इंड्यूस होगा सेम चार्ज यहाँ पे इंड्यूस होगा। वैसे टोटल चार्ज कितना है, क्योंकि शेल पे ही टोटल चार्ज जीरो था तो यहाँ पे चार्ज आने की संभावना ही नहीं है, राइट बेटा। तो यहाँ पर देखा जाए क्योंकि सिमेट्रिकली आपने वैसे रखा हुआ है, हिसाब से देखा जाए वैसे आ तो सकता है, लेकिन सिमेट्रिकली आपने डायपोल को रखा है तो उस केस में आ, जितना माइनस यहाँ पे आएगा उतना प्लस यहाँ पे आएगा। लेकिन अगर मान लो एसिमेट्रिकली रखें तो आ सकता है उस केस में। लेकिन इसने ये क्या है कि surface charge density on the inner surface जो है वो जीरो है, तो वो जीरो नहीं है क्योंकि वेरी कर रही है वैल्यू, कहीं पे प्लस हो सकती है कहीं पे माइनस हो सकता है। तो फर्स्ट जो है वो गलत है। अब सेकंड देखिए, surface charge density on the inner surface is uniform and equals to Q by two by four pi A square. तो क्या इनर सरफेस पे चार्ज डेंसिटी यूनिफॉर्म में नहीं है, तो सेकंड भी इनकरेक्ट हो गया। थर्ड ऑप्शन है surface charge density on the outer surface depends on P vector. Outer surface पर चार्ज, हमेशा ध्यान रखना आउटर सरफेस पर चार्ज आएगा जरूर, लेकिन वो इनर सरफेस के अकॉर्डिंग आएगा। अगर मान लीजिए वैसे टोटल चार्ज इस पे कितना है, जीरो है, क्यों जीरो है बेटा? इसका मतलब अगर अंदर ओवरऑल चार्ज अगर सपोज कुछ आता है, जैसे सपोज अंदर ओवरऑल चार्ज माइनस का क्यू आता है तो उतना उतना प्लस क्यू आ जाएगा। लेकिन ध्यान रखना बाहर जो चार्ज आता है बेटा सरफेस पर, उसका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो अंदर वाले चार्जेस पर डिपेंड नहीं करता है, ठीक है। बाहर वाला जो चार्ज का जो डिस्ट्रीब्यूशन है बेटा वो बाहर वाले चार्जेस पे ही डिपेंड करेगा, बाहर वाले फील्ड पे ही डिपेंड करेगा, अंदर वाले चार्जेस का उस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, राइट। तो इसका सेकंड जो थर्ड स्टेटमेंट है, charge density on the outer surface depends on P vector, ये इनकरेक्ट हो गया बेटा। फोर्थ है electric field outside the shell is the same as that of the point charge at the centre of the shell. तो ये एकदम अलग क्वेश्चन आ गया। ये कह रहा है कि electric field outside the shell is the same same as that of a point charge at the centre of the shell. Shell पे अगर कोई चार्ज है सपोज, ठीक है बेटा ध्यान देना, नेक्स्ट पेज पे चलते हैं अपन। यहाँ पे इंटरेस्टिंग थी क्या है वो मैं आपको बताता हूं। देखो ये शेल है, ठीक है। अब शेल पर अगर अंदर कोई चार्ज रखा हुआ है, सपोज सपोज यहां पर क्यू चार्ज रखा हुआ है, ठीक है, या डायपोल भी रख दिया, तो इनर सरफेस पर यहां पर चार्ज की पोजीशन के कारण यहां पर चार्ज इंड्यूस हो जाएगा, ठीक है। इन दोनों चार्ज के कारण देखो ये वाला चार्ज और ये वाला चार्ज, कैविटी इनर साइड और कैविटी के अंदर जो चार्ज प्रेजेंट है, इन दोनों के कारण ये ध्यान रखना, आ, इस सरफेस से बाहर कहीं पे भी ले लो आप, किसी भी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू अगर आपसे पूछे तो वो जीरो ही रहेगी, ऑलवेज जीरो रहेगी। अंदर वाले चार्ज के कारण बाहर फील्ड हमेशा जीरो रहता है बेटा, और उनके कारण चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन भी नहीं आता आउटर सरफेस पर, ठीक है।
सिमिलरली बाहर कोई अगर चार्ज प्रेजेंट है, ठीक है, तो उसके कारण जो, जो डिस्ट्रीब्यूशन में जो इफेक्ट पड़ेगा वो केवल बाहर वाली चार्ज पे इफेक्ट पड़ेगा, अंदर वाला पे कोई इंपैक्ट नहीं पड़ने वाला। ये पॉइंट हमेशा ध्यान रखें आप बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। तो इसमें तो ये दे रखा है कि जो ये शेल है, अब इस शेल पे मान लीजिए आपने यहाँ पे डायपोल रख दिया, राइट, तो इसके कारण यहाँ पे कुछ चार्ज आएगा, तो इस वाले चार्ज और अंदर वाले डायपोल के कारण बाहर इंपैक्ट पड़ना ही नहीं है, बाहर फील्ड की वैल्यू कितनी आएगी, जीरो आएगी। तो फिर चार्ज कौन सा बचेगा, जो आउटर सरफेस में चार्ज आएगा वो, और उसके कारण अगर आपसे शेल के कारण अगर आपसे कोई आ, किसी पॉइंट पर फील्ड की वैल्यू पूछे सेंटर डिस्टेंस आर पर, तो आप कैसे कैलकुलेट करोगे, K Q by R square, क्योंकि ये जो चार्ज है ना बाहर वाला, क्योंकि बाहर तो और कोई चार्ज तो है नहीं, केवल आउटर सरफेस वाला चार्ज है। आउटर सरफेस वाला चार्ज जो है वो एक तरीके से यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट होगा, और यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट होगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू कितनी आएगी, K Q by R square. K Q by R square वैसे ही फील करवा रहा है ना जैसे कि सारा का सारा चार्ज सेंटर पर रख दें, आउटर सरफेस वाला चार्ज, तो आउटर सरफेस वाला चार्ज अगर सेंटर पर रख दें तो उसके कारण जो फील्ड आता है वो भी K Q by R square आता है, आता नहीं आता, तो उसकी इक्वल हो जाएगा फिर वो, ठीक है। पॉइंट चार्ज की तरह आप उसको ट्रीट कर सकते हो अगर आप फील्ड की वैल्यू या पोटेंशियल की वैल्यू बाहर पूछते हो बेटा। तो इसके अकॉर्डिंग हमें क्या आंसर देना चाहिए, इसका आंसर हो जाएगा बेटा फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। ओके, तो <clears throat> जो है ये आगे चले गए अपन, यस, फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, आप इसको रीड कर सकते हो केयरफुली। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें। Let a total charge 2q be distributed in a sphere of radius capital R with the charge density given by rho r equals to k small r, where small r is the distance from the center. Two charges A and B of the minus q each are placed on, uh, diametrically opposite points at a equal distance small a from the center. If A and B do not experience any force, then, ठीक है, बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है ये। देखो इसमें एक्चुअल में क्या दे रखा है यहाँ पर, ये एक आर रेडियस का स्फीयर है, ठीक है, और इसके अंदर एक और स्फीयर है जिसकी रेडियस है स्मॉल ए, ठीक है, इसमें कलर फिल कर देते हैं, राइट। हालांकि चार्ज पूरे पे डिस्ट्रीब्यूट है और रो जो डेंसिटी दे रखी है ना अपन को, वो रो इक्वल्स टू के आर के इक्वल है। रेडियल डिस्टेंस बढ़ने के साथ साथ रो की वैल्यू चेंज होगी, है ना। अब ये कह रहा है कि इसमें दो चार्ज रखे आपने जिनपे प्रत्येक पर जो चार्ज है, प्रत्येक पर जो आवेश है वो माइनस का क्यू है, और डायमेट्रिकली आपने अपोजिट रखा हुआ है, देखो ऐसे यहाँ पे रखा, और ये मान के चलना पूरे पे आवेश है, पूरे पे चार्ज है। मैंने अंदर वाले को येलो किया ताकि मैं इसके कारण आपको समझा सकूँ। और ये जो येलो वाला जो है ना, इस पे चार्ज सपोज है स्मॉल क्यू, और गोले से बाहर स्टडी होती, सीधी सी बात आप उसको पॉइंट चार्ज की तरह अज्यूम कर सकते हो। तो ये जो गोला जो दिख रहा है ना आपको, इस गोले का चार्ज आप यहाँ पर, यहाँ पर सेंटर्ड अज्यूम कर सकते हो, ठीक है। और बाहर जो शेल दिख रहा है आपको, उसका फील्ड तो पक्का जीरो ही आएगा, उसका जो फील्ड आएगा इन दोनों पर कहां पे आएगा, जीरो ही आएगा, तो उनके कारण फोर्स लगेगा नहीं। तो ये जो डिस्टेंस है ना आपको दे रखी है, देखो diametrically opposite points at a equal distance a from the centre, इसका मतलब ये वाली डिस्टेंस कितनी है, ए के इक्वल है बेटा, ये भी ए के इक्वल है, ठीक है। और ये जो अंदर वाला जो चार्ज का गोला बनाया ना, इस पे क्यू चार्ज है, स्मॉल क्यू चार्ज है, और उसकी density rho equals to K R के अकॉर्डिंग चेंज हो रही है बेटा, ठीक है। तो अब आप देखना, ये जो क्यू है, ये क्यू इस वाले क्यू पे जो फोर्स लगाएगा वो इस तरफ लगाएगा, और ये जो स्मॉल क्यू है इस पे इस तरफ डायरेक्शन में फोर्स लगाएगा। अगर नेट फोर्स जीरो, इसका मतलब दोनों फोर्स एक दूसरे को बैलेंस करेंगे, है ना। तो सबसे पहले ये क्यू जो कैपिटल क्यू पे लगाएगा इस वाले पे, वो उस तरफ लगाएगा, और उस फोर्स की वैल्यू कितनी आएगी, K Q square by two A का होल स्क्वायर, मतलब फोर ए स्क्वायर, है ना। ये वैल्यू आ गई हमारे पास। और बराबर ये स्मॉल क्यू जो है उसको अट्रैक्शन का फोर्स लगाएगा, K small Q capital Q by A square, right. ये वैल्यू आ गई। तो यहां से देखो ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कैंसिल आउट हो गया, K K capital Q capital Q. तो यहां से देखो स्मॉल क्यू की वैल्यू कितनी है बेटा, स्मॉल क्यू आ गया कैपिटल क्यू बाय फोर, तो कैपिटल क्यू बाय फोर के इक्वल चार्ज आना चाहिए, राइट। ये चीज हमने यहाँ पे सीख ली, समझ ली। अब मैं इसको रब कर देता हूं, मतलब इस पे जो चार्ज है ना, इस अंदर वाले गोले पे चार्ज जो है बेटा वो एग्जैक्टली क्यू का वन फोर्थ है, है ना। अब इसी से अपन देखते हैं इससे क्या हिंट निकल सकता है। अब देखना ध्यान से। अब मैं क्या करता हूं, इसमें शेल कंसीडर कर लेता हूं यहां पर, ठीक है। एक शेल कंसीडर कर लिया देखो, राइट। और इस शेल की जो रेडियस है वो मैंने स्मॉल आर कंसीडर कर ली, और स्मॉल are के क्रॉसपोंडिंग इसकी जो थिकनेस है ना बेटा, that is D R, ये डी आर के इक्वल है। तो इस शेल पे जो चार्ज आएगा उस चार्ज की वैल्यू अपन इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। उस चार्ज की वैल्यू हम इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं बेटा। चार्ज की वैल्यू कितनी है कि D Q is equal to, इस शेल पे केवल रो इंटू इसका वॉल्यूम, डी आर थिकनेस वाला वॉल्यूम कितना आएगा, four pi R square D R. तो D Q is equal to rho, rho की वैल्यू कितनी है हमारे पास, के इंटू are है, तो के इंटू are रख दिया, four pi R square d R. अब इसको इंटीग्रेट कर देंगे अपन, ठीक है। पहले तो इंटीग्रेट करना मुझे जीरो से ए तक के लिए, जीरो से ए तक के लिए इंटीग्रेट करूंगा तो मेरे पास चार्ज आ जाएगा स्मॉल क्यू, ठीक है। और फिर जीरो से कैपिटल आर तक इंटीग्रेट करूंगा तो चार्ज कितना आ जाएगा, टू क्यू आ जाएगा। टोटल चार्ज टू क्यू है ना पूरे गोले पर, तो उसके अकॉर्डिंग ही हम इसका आंसर दे सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले जीरो से आ, एक काम करता हूं मैं, ए के लिए कैलकुलेट करता हूं, ओके। तो जीरो से ए के लिए कैलकुलेट करूं तो डी क्यू का क्यू हो जाएगा बेटा, स्मॉल क्यू। इसकी वैल्यू देखो, कॉन्स्टेंट्स बाहर ले आओ, फोर पाई के तो बाहर आ जाएगा, ये के कोई जनरल कोई कांस्टेंट है, ओके। यहाँ पे आर क्यूब आ रहा है, आर क्यूब मतलब आर की पावर फोर बाई फोर, और आर की पावर फोर मतलब ए की पावर फोर हो जाएगा, समझ रहे हो। तो यहां से ये वैल्यू आ चुकी है, देखो ये फोर से फोर कट गया, ठीक है, ओके। तो ये वैल्यू आ चुकी है हमारे पास Q equals to pi K A to the power four, right. तो ये Q A radius के लिए है, अगर मैं कैपिटल R रख देता यहाँ पर अपर लिमिट तो चार्ज आ जाता टू क्यू, तो ये Q की वैल्यू मैं यहां रख दूंगा A की पावर फोर, बाकी तो कांस्टेंट है पाई के, पाई के यहां रख दो, रखना चाहो रख दो, इज इक्वल टू, चलो रख देते हैं, हम्म, पाई के ए की power four is equal to one by four. अच्छा इस, इसको ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो टू को, या इसको टू रख दो तो ये वन बाई टू आ जाएगा एक तरीके से। तो टू क्यू बाय फोर है ये, टू क्यू बाय फोर है, right, sorry two Q by eight है, एट एट एट, ठीक है, टू क्यू बाय एट। तो one by eight times of two Q, और अगर मैं इसकी लिमिट लगाऊंगा जीरो से कैपिटल आर तक, तो ये जो चार्ज आएगा पूरे गोले का आएगा, जो कि capital Q, two capital Q को रिप्रेजेंट करेगा। तो इसका जो टू कैपिटल क्यू है ये डेफिनेटली पाई के आर की पावर फोर होना चाहिए ना, तो यहां पर आ जाएगा पाई के आर की पावर फोर, ठीक है। ये वैल्यू आगे देखो, यहां से आप इसको सॉल्व कर सकते हो। तो पाई के वैसे भी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो हमसे आर की वैल्यू पूछिए बेटा, आर की पावर फोर है यहाँ पर और ए की पावर फोर यहाँ पर है, तो यहाँ से अगर आप देखें तो वैल्यू हमारे पास देखो कितनी आ जाएगी, ये आ जाएगी बेटा ए इज इक्वल टू, ये टू की पावर थ्री है, है ना, टू की पावर थ्री आ गया यहाँ से, एट है ये, तो ऊपर आ जाएगा ये कितना आएगा, टू की पावर माइनस थ्री, are की पावर फोर, तो टू की power minus three by four into R, right. यहाँ पर हाँ बेटा, तो वैल्यू क्या आई, टू की power minus three by four into R. तो ये ऑप्शन फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि एट की power minus one by four है, क्योंकि टू की पावर थ्री कितना आ जाएगा, एट आ जाएगा, एट की power minus one by four into R की इक्वल आ गया। तो क्वेश्चन बहुत प्यारा सा है, ठीक है। स्फीयर के अंदर अपन ने दो चार्ज रखे हुए हैं और उन दोनों चार्ज पे जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लग रहा है ना वो जीरो है, उसका नेट इक्विवेलेंट कितना बेटा, जीरो है। तो उसके बिहाफ पर ये क्वेश्चन था प्यारा सा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर 48 आइए, two infinite planes each with uniform surface charge density sigma are kept in such a way that the angle between them is 30 degree. The electric field in the region shown between them is given by। तो चार्ज्ड प्लेन है, यूनिफॉर्मली चार्ज्ड प्लेन, और यूनिफॉर्मली चार्ज प्लेन जिसकी चार्ज डेंसिटी अगर सिग्मा है तो उसके पास में कोई भी पॉइंट प्रेजेंट है बेटा, तो उस पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड जो है उसकी value sigma by two epsilon naught के इक्वल होती है, वो भी सरफेस के परपेंडिकुलर, राइट। पॉजिटिव है तो बाहर की तरफ आ जाएगा, नेगेटिव है तो अंदर की तरफ आ जाएगा, कोई भी प्लेन है तो। अब जैसे यहाँ पे दो प्लेन आपको गिवन और हमें इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू पूछी है, रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू, राइट। तो इन दोनों प्लेट्स के बीच में, वो भी इस पॉइंट पर है ना, तो सिग्मा सिग्मा 30 डिग्री एंगल है, तो इसमें आगे चलते हैं हम और नेक्स्ट पेज पे इसको ड्रॉ करते हैं बेटा, तो ध्यान से देखना इधर। तो एक प्लेन यूँ है और दूसरा प्लेन यूँ है कुछ, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर इस पे चार्ज डेंसिटी सिग्मा है, इस वाले पे भी सिग्मा है, और ये वाला एंगल कितना है, 30 डिग्री है। तो इस प्लेन के कारण अगर मैं आपसे ये कहूं कि इस पॉइंट पर मुझे इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो इस वाले प्लेन के कारण जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा बेटा वो इस डायरेक्शन में होगा, एग्जैक्टली इस तरफ होगा, है ना। और उसकी वैल्यू कितनी है कि sigma by two epsilon naught, sigma by two epsilon naught, right. And similarly इस वाले प्लेन के कारण अगर देखा जाए, क्योंकि ये भी सिग्मा है, तो इस वाले प्लेन के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड किस तरफ आएगा, ऊपर की तरफ आएगा, राइट, क्योंकि जो वैल्यू है, जो पोलरिटी है, पोलरिटी दोनों की पॉजिटिव पॉजिटिव, और इस तरफ एक्स है, इस तरफ वाई है, 30 डिग्री एंगल है, तो उसके अकॉर्डिंग ही हमें जवाब देना है, ठीक है। तो देखिए, तो इस वाले प्लेन के कारण फील्ड की वैल्यू ई है, और ई की वैल्यू कितनी है, E is equal to sigma by two epsilon naught. और इस वाले प्लेन के कारण फील्ड जो है वो भी पॉजिटिव है तो अपवर्ड आ जाएगा, ऊपर की तरफ आएगा, ये भी ई के बराबर आएगा, और E equals to sigma by two epsilon naught, right. तो इस ई के अकॉर्डिंग देखें अपन बेटा, तो इस ई के दो कंपोनेंट आप कंसीडर कर सकते हो, एक तो इस तरफ और एक इस तरफ आ जाएगा, है ना, ध्यान से देखिएगा। तो ये वाला एंगल आपके पास 30 डिग्री, राइट। अच्छा, ये ई इस तरफ है, एग्जैक्टली देखा जाए तो वाई डायरेक्शन में है, ये वाई डायरेक्शन में है, तो इस ई के आपको कंपोनेंट लेने की जरूरत नहीं है। ये वाला जो ई है ये नेगेटिव एक्स डायरेक्शन में और नेगेटिव वाई डायरेक्शन में जा रहा है, तो इसके कंपोनेंट अपन को कंसीडर करने पड़ेंगे बेटा। अब जब आप कंसीडर करो तो ये वाला एंगल कितना आएगा, देखिए ये 30, तो ये वाला भी 30 आएगा, ये 30, ये 60, 30, ठीक है, ये 30, तो ये वाला भी 30 आ जाएगा, सिंपल है। तो ई का ये वाला जो कंपोनेंट आएगा ई कॉस 30 मतलब ई रूट थ्री बाई टू, और ई साइन 30 मतलब ई बाई टू, करेक्ट। तो हम्म, 30, 30 एंड then 60 and then 60, E cos 60। ओहो, यहाँ पर थोड़ी मिस्टेक कर दी। हाँ बेटा, 30, 30, 60 then 60, तो ये वैल्यू कितनी है, ई कॉस 60 मतलब E by two, and this one is root three E by two, है ना। तो इस ई वेक्टर के मैंने दोनों कंपोनेंट ले लिए। अब देखो बेटा, ये ई बाई टू जो है वो नेगेटिव एक्स एक्सिस की तरफ है, क्योंकि एक्स वाई कोऑर्डिनेट सिस्टम आपके पास है यहाँ पर। तो यहाँ पर ई बाई टू माइनस का आई कैप आ जाएगा, यहाँ पर एक्स कैप और वाई कैप लिख रखा है यूनिट वेक्टर्स को, आई कैप और जे कैप की बजाय। तो वो जो फील्ड है उसकी वैल्यू कितनी आएगी, minus E by two I cap, ऊपर की तरफ देखा जाए तो ई जे कैप और नीचे की तरफ root three E by two J cap negative में, राइट। तो क्या लिखोगे, प्लस, आ, ई ब्रैकेट में one minus root three by two J cap, ये वैल्यू आ जाएगी बेटा। और ई की वैल्यू कितनी है, sigma by two epsilon naught, वो आप रख दोगे। तो यहां से अपन आंसर मैच कर लेते हैं। चलिए देखो, तो ये है आपके पास, तो sigma by two epsilon naught, right, and bracket में, आ, जो है वो one minus root three by two first option में वाई कैप दे रखा है, तो ये पूरी तरह से मैच हो रहा है यहाँ पर, ठीक है। माइनस का एक्स कैप बाई टू है, x cap by two, E by two है, डेफिनेटली ये भी सही मैच कर रहा है। तो फर्स्ट ऑप्शन पूरी तरह से मैच कर रहा है, तो आगे वाले ऑप्शन को देखने की जरूरत ही नहीं है। तो फर्स्ट ऑप्शन बेटा इसका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। फर्स्ट ऑप्शन आपको नजर आ रहा है ना, फर्स्ट ऑप्शन इसका बेटा करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर, ये क्लियरली नजर आ रहा है यहाँ पर देखो, ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पेज पे चलें, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। In finding the electric field using Gauss law, the formula mod of E vector equals to Q enclosed upon epsilon naught mod of A is applicable in the, uh, applicable in the formula. Epsilon naught is the perimeter of free space, A is the area of the Gaussian surface, and Q enclosed is the charge enclosed by the Gaussian surface. The equation can be used in which of the following situation, right? किसमें यहाँ पे ये यूज होगी, उस इक्वेशन के अकॉर्डिंग अपन को आंसर देना है। Only when the Gaussian surface is an equipotential surface and mod of E vector is constant on the surface. देखो इलेक्ट्रिक फील्ड अगर आपको फाइंड आउट करना है, ध्यान से देखना, इलेक्ट्रिक फील्ड जब भी आपको किसी भी चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन के लिए फाइंड आउट करना होता है तो पहली चीज तो अपन ये देखते हैं, हम गॉसियन सरफेस ऐसी अज्यूम करते हैं कि गॉसियन सरफेस के हर पॉइंट पर, ठीक है, मोस्टली जिस पॉइंट पे चाहिए अपन को, हर पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड कांस्टेंट होना चाहिए। और दूसरी चीज, इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया वेक्टर एक दूसरे के परपेंडिकुलर होने चाहिए। दो चीजें ध्यान रखनी है आपको, एक तो इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड क्या हो गॉसियन सरफेस के लिए, क्या हो, कांस्टेंट हो, या तो जीरो हो जाए फ्लक्स, ठीक है, या कांस्टेंट हो। और दूसरा ई वेक्टर और जो स्मॉल एरिया वेक्टर होगा डीए वेक्टर, वो एक दूसरे के परपेंडिकुलर होंगे, परपेंडिकुलर होंगे।
तो सरफेस एरिया, जैसे सरफेस एरिया ये है और ई वेक्टर यूं है, तो ये एक दूसरे के परपेंडिकुलर होने चाहिए। तो इलेक्ट्रिक फील्ड के परपेंडिकुलर जो सरफेस होती है वो इक्विपोटेंशियल सरफेस होती है, आप अच्छे से जानते हो, है ना। तो उसके अकॉर्डिंग आपको इसका जवाब देना है। तो फर्स्ट ऑप्शन अगर आप देखो बेटा, only when the Gaussian surface is an equipotential surface, yes, and mod of E vector is constant on the surface, तभी आप फाइंड कर सकते हो। यस, अगर आपको इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड आउट करना है तो यही चीज आपको अप्लाई करनी पड़ेगी। गॉसियन सरफेस इक्विपोटेंशियल सरफेस होनी चाहिए और दूसरा मोड ऑफ ई वेक्टर जो है वो कांस्टेंट होना चाहिए, तभी बेटा जो इंटीग्रेशन वाला जो पार्ट है ना, जो गॉस लॉ के अंदर E dot D A, right, close integration is equal to Q enclosed by epsilon naught, ये तो फॉर्मूला लगाते हैं अपन। तो यहां पर E डॉट डी ए अगर एक दूसरे के अगर, अ, डी ए वेक्टर भाई डी ए जो सरफेस है वो अगर ई वेक्टर के परपेंडिकुलर होगा तो डी ए वेक्टर उसके अलोंग हो जाएगा ना ई वेक्टर के, तो E dot D A, E D A cos zero हो जाएगा, ई डी आ गया, फिर ई का जो मैग्नीट्यूड वो कांस्टेंट वो बाहर आ जाएगा, तभी तो आप आएगा, है ना। बात समझे कि नहीं समझे? तो इस तरीके से ही आप बेटा इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू निकाल सकते हो। तो इसका फर्स्ट ऑप्शन मेरे को पूरी तरह से करेक्ट नजर आ रहा है। सेकंड देखिए, for any choice of Gaussian surface, नहीं, तब आप नहीं कैलकुलेट कर पाओगे। थर्ड है only when the Gaussian surface is an equipotential surface, yes equipotential surface होना चाहिए, लेकिन मोड ऑफ ई वेक्टर भी कांस्टेंट होना चाहिए बेटा, तभी आप कर पाओगे। आ, तो ये थर्ड एंड फोर्थ का मिला जुला है फर्स्ट, तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? फर्स्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट पेज पर चलें, नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाइए बेटा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है three charged particles A B C with charges minus 4q, yes, 2q, minus 2q are present on a circumference of a circle of radius d. The charged particles A, C and center O of the circle formed an equi, uh, equilateral triangle as shown in the figure. Electric field at O along x direction is, x direction के, uh, uh, along हमें नेट इलेक्ट्रिक फील्ड बताना है सिस्टम का। तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, आप इस डायग्राम को गौर से देखिए बेटा, ये 2q charge है, ये माइनस का 2q है, आपको O point पे पूछा है, तो O point पर 2q के कारण फील्ड कितना आएगा? इसी तरफ आएगा। कितनी वैल्यू आएगी उसकी? 2 के क्यू राइट अपॉन में डी स्क्वायर। किस तरफ आएगा फील्ड? इसी तरफ आएगा, away from the positive charge. और माइनस टू क्यू के कारण टुवर्ड्स द नेगेटिव चार्ज आएगा, उसी की तरफ आएगा, और उसकी वैल्यू भी टू के क्यू अपॉन में डी स्क्वायर, क्योंकि वैल्यू टू क्यू है। इसका मतलब टू के क्यू एंड टू के क्यू कितना आ जाएगा? फोर के क्यू आ जाएगा। तो मतलब ये दोनों जो चार्ज हैं उनके कारण जो resultant electric field O point पे आएगा वो इसी तरफ आएगा, और उसकी वैल्यू फोर के क्यू डी स्क्वायर आ रहा है, बाई डी स्क्वायर आ रहा है, राइट। यहां पर देखो, यहां पर चार्ज है माइनस का फोर क्यू, और माइनस का फोर क्यू जो है बेटा उसके कारण फील्ड इस पॉइंट पे इस तरफ आएगा, ये कंफर्म है, खुद की तरफ खींचेगा। तो इस वाले फोर क्यू के कारण भी फील्ड भी उतना ही आ रहा है ना, सेम आएगा क्योंकि वैल्यू सेम है। इसको मैं ई मान लेता हूं, तो इस तरफ भी ई है और इस तरफ भी ई है। इसका मतलब इन दोनों ई का जिनके बीच में एंगल जो है वो 60 डिग्री दिख रहा है, देखो 30 एंड 30 60 डिग्री आ गया। तो दोनों ई के बीच में अगर एंगल 60 डिग्री है तो दोनों का रिजल्टेंट कितना आएगा, root of E square plus E square plus two E into E into cos 60। Cos 60 value one by two होती है। सॉल्व करोगे तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, रूट थ्री टाइम्स ई। ये तो वैल्यू डायरेक्ट याद रखें आप। तो रिजल्टेंट जो इलेक्ट्रिक फील्ड है बेटा एक्स ओ पॉइंट पर एक्स के अलोंग आ रहा है and that is root three times of E and here E is four K Q by D square. अब इसको मैच कर लीजिए आप, रूट थ्री आ रहा है, फर्स्ट में भी आ रहा है, सेकंड में भी आ रहा है, लेकिन के की वैल्यू आप जानते हो one upon four pi epsilon naught होता है, फोर से फोर कट जाएगा तो नीचे पाई एप्सिलॉन नॉट आएगा केवल और रूट थ्री ऊपर आ जाएगा। तो यहां से अगर देखें तो बेटा करेक्ट ऑप्शन कौन सा आ रहा है, सेकंड ऑप्शन आ रहा है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पेज पे चलें। Okay, A particle of mass m and charge q is released from rest in uniform electric field. If there is no other forces on the particle, the dependency of its speed v on the distance x traveled by it is correctly given by the graph. ठीक है, हमको करेक्ट ग्राफ बताना है। यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में आपने क्या किया, चार्ज पार्टिकल को रिलीज कर दिया। बेटा अगर ध्यान रखना, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर अगर आप चार्ज पार्टिकल को रिलीज करते हो, चार्ज पार्टिकल इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में ही मूव करता है हमेशा। यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है, नॉन यूनिफॉर्म है तब जरूर नहीं है, यूनिफॉर्म में पक्का मूव करेगा इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में, अगर इनिशियल वेलोसिटी क्या हो, जीरो हो। ठीक है, तो आपने रिलीज कर दिया तो चार्ज पार्टिकल पे फोर्स कितना लगेगा बेटा, जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरफ है, अगर इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में है और आपने चार्ज पार्टिकल को रिलीज किया तो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में ही फोर्स लगेगा और उसी तरफ इसका एक्सेलरेशन आएगा। फोर्स कितना लगेगा, फोर्स आएगा क्यूई, क्यूई में मास को डिवाइड कर दें तो आपके पास एक्सेलरेशन आ गया। एक्सेलरेशन कांस्टेंट आया कि नहीं आया, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड यूनिफॉर्म है। तो अगर एक्सेलरेशन कांस्टेंट है तो इक्वेशन मोशन आप इजीली लगा सकते हो। और इक्वेशन मोशन देखो बेटा, तो v square equal to u square plus two S लगा सकते हो, क्योंकि हमें डिस्टेंस x के साथ रिलेशन बताना है। सो we square जो फाइनल स्पीड है v, तो v का square is equal to u तो जीरो था, इनिशियली रेस्ट में था particle, plus two A, and a की वैल्यू बेटा क्यू ई बाय एम और s की वैल्यू x की इक्वल है बोलो। सो यार v square proportional to x, तो v as a y है, y square proportional to x, तो y square बराबर फोर एक्स वाला पैराबोला आप जानते हो, ये पैराबोलिक पाथ है और इसमें से आप देख सकते हो कौन सा ग्राफ इसमें सही हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। तो पहचानना बड़ा आसान है इसको। ठीक है बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए। Consider two charged metallic spheres S1 and S2 of radii R1 and R2 respectively. Their electric field E1 on S1 and E2 on S2 on their surfaces are such that E1 by E2 equals to R1 by R2. Okay, ठीक है, तो E1 by E2 जो है वो R1 by R2 के परपेंडिकुलर है। Then the ratio of V1 on S1, V2 on S2 of their electrostatic potential on each sphere is, yes, ओके, तो ध्यान से देखना बेटा यहां पर अच्छे से। इलेक्ट्रिक फील्ड जो है मेटलिक स्फीयर है, और मेटलिक स्फीयर पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है, अगर चार्ज यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट होता है, वैसे भी ऑब्वियसली अगर आइसोलेटेड स्फीयर है तो चार्ज यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट होगा, तो E is equal to K Q by R square होता है, ये अच्छे से हम जानते हैं। अब हो सकता है जो Q है ना वो सिग्मा की टर्म्स में या कुछ और टर्म्स में R के साथ Q का कोई रिलेशन हो, हो सकता है R के साथ Q का डेफिनेटली कोई ना कोई रिलेशन हो सकता है। तो यहां पे जो ये वाला पार्ट है ना, जो Q है, ये क्योंकि ये अगर देखा जाए तो E1 by E2 R1 by R2 के प्रोपोर्शनल, मतलब E जो है वो R के प्रोपोर्शनल आ रहा है। R के प्रोपोर्शनल आने का मतलब ये हुआ कि ये जो Q1 है ना, ये पक्का पक्का कोई कांस्टेंट होगा और R की पावर थ्री के इंटू में R की पावर थ्री के इक्वल होगा। तभी तो ये अगर मैं यहां रखूंगा तब जाके आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कटेगा कटेगा और E जो है वो R के प्रोपोर्शनल आ जाएगा। मेरी बात को समझ रहे हो, है ना? तो कुछ ना कुछ Q का R के साथ रिलेशन है, उसकी हेडेक लेने की हमें जरूरत नहीं है। तो Q1 one equals to K या Q equals to K R cube है यहां पर, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग आ गया। तो E1 by E2 जो है हमें यहां पर दे रखा है इसने R1 by R2, और इस रिलेशन से आपने ये चीज आपने फाइंड आउट कर ली। अब पोटेंशियल की बात करें तो मेटलिक स्फीयर के कारण जो पोटेंशियल आता है बाहर किसी पॉइंट पर या सरफेस पर, that is K Q by capital R, right. तो पोटेंशियल आ जाएगा V equals to K Q by capital R. Q की जो वैल्यू के आर क्यूब के इक्वल है और बाय डिवाइड में कैपिटल आर आएगा। देखो K Q by capital R, R से आर कट गया तो ये आर स्क्वायर के प्रोपोर्शनल आ गया। तो V proportional to R square, तो V1 by V2 जो आएगा वो R1 by R2 का होल स्क्वायर के प्रोपोर्शनल आ जाएगा। बात समझे कि नहीं समझे? क्योंकि रेडियस दोनों की R1 R2 है, तो उसके अकॉर्डिंग ऑप्शन करेक्ट कौन सा हो जाएगा बेटा? थर्ड हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। हाँ बेटा, question number 53, consider a sphere of radius capital R which carries a uniform charge density rho. If a sphere of radius r by 2 is carved out of it as shown, the ratio mod of EA vector upon mod of EB vector of magnitude of electric field EA vector and EB vector respectively at points A and B due to their remaining portion is. तो इस ऑब्जेक्ट पर जो चार्ज है ना, नेट चार्ज, वो मालूम नहीं है हमें, लेकिन चार्ज डेंसिटी जो है वो रो के इक्वल है, ठीक है। और इस स्फीयर की रेडियस मैंने कैपिटल आर अज्यूम कर ली और इसमें से हाफ रेडियस का एक स्फीयर जो है वो कट करके बाहर निकाल लिया, तो उसमें कैविटी बन गई है। तो सेंटर पॉइंट जो है इस बड़े वाले स्फीयर का वो ए है और जो जो आउटर पॉइंट जो है वो बी है। ए पॉइंट पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो ई ए के इक्वल है और बी पॉइंट पर ई बी के इक्वल है, राइट। तो हमें इस क्वेश्चन के अंदर mod of E A vector upon mod of E B vector, मतलब मैग्नीट्यूड का रेशियो फाइंड करने के लिए पूछा है, है ना। तो इसको हम सुपरपोजिशन प्रिंसिपल से डील करेंगे और बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। जैसे मैं आपसे ये कहूं कि अगर ये कैविटी यहां पे नहीं होती ठीक है। कैविटी नहीं होती तो यहाँ पर पूरा कंप्लीटली अगर ये चार्ज से फिल होता तो इस पूरे गोले का चार्ज कितना होता? लेट से गोले का चार्ज है क्यू, कंप्लीट चार्ज जो है बेटा वो कितना है, क्यू है। चलिए नेक्स्ट पेज पे चलते हैं अपन। ओके, हम्म, नेक्स्ट पेज पे चलें। देखिए तो इस कंप्लीट गोले पे जो चार्ज है वो कैपिटल क्यू मैंने अज्यूम कर लिया। तो कैपिटल क्यू जो है उसकी वैल्यू किसके इक्वल आएगी, rho into four by three pi capital R cube. और जो कैविटी आपने आपने यहाँ पे बनाई है, इस कैविटी पे चार्ज सपोज स्मॉल क्यू है, कैविटी वाला जो पार्ट है ना, जो गोला है, उस पे चार्ज स्मॉल क्यू था मान लो, तो स्मॉल क्यू की वैल्यू डेफिनेटली रो इंटू, क्योंकि डेंसिटी तो वही रहेगी, रो इंटू में four by three pi R by two का होल पावर थ्री, मतलब आर क्यूब बाय एट। इसका मतलब ये वाला जो पार्ट दिख रहा है आपको ये कैपिटल क्यू के बराबर, तो small Q capital Q by eight के इक्वल है। तो उस पूरे गोले पे चार्ज कैपिटल क्यू है और कैविटी वाला जो गोला है उस पे चार्ज है कैपिटल क्यू बाय एट। अब अगर आपसे कोई ये कहे कि इस पॉइंट ए पर इलेक्ट्रिक फील्ड बताओ रिमेनिंग पोर्शन के कारण, तो ध्यान से देखना, रिमेनिंग पोर्शन के कारण बात करें तो अपन सुपरपोजिशन प्रिंसिपल से इसको सॉल्व करेंगे। तो उसके लिए किस तरीके से इसको सॉल्व करना होगा, देखो ये पूरा गोला दिख रहा है, पूरा कंप्लीट गोला, गोले के कारण ए पॉइंट पर कितना आएगा, सेंटर पॉइंट है तो फील्ड कितना आ जाएगा, जीरो, सेंटर पे जीरो होता है। लेकिन इस कैविटी वाले स्फीयर के कारण ए पॉइंट पर फील्ड डेफिनेटली एग्जिस्ट करेगा, है ना। और उस फील्ड की वैल्यू, तो इस पे चार्ज स्मॉल क्यू ना, और उसकी रेडियस कितनी आर बाई टू है, तो इस गोले के कारण जो ए पॉइंट पर जो फील्ड आएगा E A is equal to K small Q by इसकी रेडियस का स्क्वायर, आर बाई टू का स्क्वायर, तो आर स्क्वायर बाय फोर बेटा। और जो स्मॉल क्यू है ना वो कैपिटल क्यू बाई एट के इक्वल है, कैपिटल क्यू बाई एट रखोगे तो ये टू डिवाइड में आ जाएगा, तो K capital Q by two R square. ये फील्ड आ गया किसके कारण, इस रिमेनिंग पार्ट के कारण पॉइंट ए पर। अब हमें पॉइंट बी पर कैलकुलेट करना है, ठीक है, पॉइंट बी पे चलते हैं। चलो अब पॉइंट बी पर कैसे कैलकुलेट किया जाएगा, ध्यान से सुनना। पॉइंट बी के लिए सबसे पहले इस पूरे कंप्लीट गोले का यहां पर फील्ड फाइंड आउट करेंगे, तो वो बाहर की तरफ आएगा, ठीक है। तो उस फील्ड की वैल्यू कितनी आएगी गोले के कारण, कैप के कैपिटल क्यू अपॉन में कैपिटल आर स्क्वायर, क्योंकि इसकी रेडियस कैपिटल आर है। और उस फील्ड में से इस कैविटी वाला जो जो स्फीयर जो बन रहा है, इस स्फीयर का जो फील्ड है उस फील्ड में से सब्ट्रैक्ट करेंगे, तो माइनस के, उस पर चार्ज कितना है, क्यू बाई एट है ना, तो K Q by eight by distance का स्क्वायर। देखो सेंटर से डिस्टेंस ध्यान से देखना, ये आर आर है और ये R by two, three R by two हो गया, three three R by two का होल स्क्वायर करोगे कितना आएगा बेटा, नाइन R square by four, ठीक है, थ्री आर बाई टू का whole square nine R square by four आ जाएगा यहाँ पर। तो इसमें अगर अपन सॉल्व करें तो ये हो गया जी टू, ये एटीन आ गया, और यहाँ पर एटीन माइनस वन सेवनटीन, तो सेवनटीन के Q by eighteen R square, right, seventeen K Q, uh, by eighteen R square, ये वैल्यू हमारे पास आ चुकी है। और ई ए जो है वो K Q by R square है, देख लीजिए। तो ई ए बाय ई टू की वैल्यू हमसे पूछी है यहाँ पर बेटा, ई ए बाय ई बी की वैल्यू, राइट। तो ई ए बाय ई बी, तो यह आ जाएगा के क्यू अपॉन में two R square upon seventeen K Q upon में एटीन आर स्क्वायर, राइट। तो के क्यू से के क्यू कैंसिल आउट हो गया, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल आउट हो गया, तो हमारे पास ये वैल्यू कितनी आ गई, यहाँ पर आ गया एटीन बाय थर्टी फोर, ठीक है, एटीन बाय थर्टी फोर। और करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा इसमें, सेकंड हो जाएगा। चलिए एक बार देखते हैं सेकंड ऑप्शन। हम्म, तो अगर आप देखें तो इसमें सेकंड ऑप्शन बेटा एटीन बाय थर्टी फोर हमें मिल रहा है, ठीक है। तो अच्छा क्वेश्चन था, प्यारा सा, ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं और स्पेशली ये सुपरपोजिशन प्रिंसिपल पर बेस्ड बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं बेटा, तो इस पार्ट को जरूर आप रेडी कर लें। जैसे पोटेंशियल पूछ लिया, इलेक्ट्रिक फील्ड पूछ लिया, स्फीयर में कैविटी बना दी, सिलेंडर में बना दी, ठीक है, इस टाइप से क्वेश्चंस फ्रेम हो जाते हैं बेटा, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं हम। तो क्वेश्चन नंबर 54 पे आइए। An electric dipole of moment P vector, P vector given है, देखो कूलम मीटर में है, is at origin, origin पर प्रेजेंट है। The electric field due to this dipole at this location, मतलब पोजीशन भी आपको गिवन है और इलेक्ट्रिक फील्ड पूछा आपसे, और ये भी दे रखा है कि R vector dot P vector equals to zero. वैसे चेक कर सकते हो अगर आप चाहो तो, इन दोनों का डॉट पर करके देखो तो ये माइनस वन, माइनस नाइन और ये टेन, तो वैसे ही जीरो पत-, पता लग रहा है, लेकिन इसने ये, आ, हिंट दे दिया हमें, ठीक है, ताकि थोड़ा, आ, हमें पोजीशन के बारे में पता लग जाए। Is parallel to, तो पी वेक्टर आपको गिवन है यहां पर, तो लेट से पी वेक्टर इस तरफ है, ये पी वेक्टर मैंने ड्रॉ कर दिया, ठीक है, ऐसे ही रैंडमली मैंने ड्रॉ कर दिया। और जो आर वेक्टर है ना बेटा, वो पी वेक्टर के जस्ट परपेंडिकुलर है, मतलब ये जो पॉइंट है ना, इस पॉइंट का जो पोजीशन वेक्टर है आर वेक्टर ओरिजिन के, क्योंकि डायपोल जो है वो ओरिजिन पे ही तो है, है ना, ओरिजिन पे ही तो है, तो ओरिजिन से आर वेक्टर और आर वेक्टर और पी वेक्टर एक दूसरे के परपेंडिकुलर है, ये हमको दे रखा है। अब ये कह रहा है the electric field due to this dipole at position, इस पोजीशन पर electric field definitely P vector के एंटी पैरेलल होगा, क्योंकि इक्वेटोरियल लाइन है बेटा, तो ई वेक्टर यहां पर पी वेक्टर के जस्ट अपोजिट होगा बेटा, तो जस्ट अपोजिट है। और ये कह रहा है जो ई वेक्टर है किसके पैरेलल होगा, ई वेक्टर किसके पैरेलल होगा? E vector minus P vector के पैरेलल होगा। पी वेक्टर इस तरफ है तो इसका जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में ये है बेटा ई वेक्टर, बस इसका अपोजिट मतलब पी वेक्टर जो दिख रहा है आपको, इसको माइनस से अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूं तो इसका जो ये, ये जो वेक्टर वाला जो पार्ट है वो कितना आएगा, I cap plus three J cap minus two K cap, है ना। इसके पैरेलल आना चाहिए कोई भी वेक्टर हो, तो वो देख सकते हो आप। कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, एन से मल्टीप्लाई कर सकते हो, लेकिन वेक्टर इसी के पैरेलल होगा, तो वो आप देख सकते हो बेटा आई कैप आना चाहिए, थ्री जे कैप आना चाहिए, माइनस का टू के कैप, तो हमें फोर्थ ऑप्शन में ये मिल रहा है, तो करेक्ट ऑप्शन बेटा हो जाएगा फोर्थ। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। Question number 55, electric field E vector equals to four x i cap minus y square plus one j cap newton per coulomb passes through the box shown in the figure. The flux of the electric field through surfaces ABCD and BCGF are marked as phi 1 and phi 2 respectively. The difference between phi 1 minus phi 2 is in. Phi 1 और phi 2 की वैल्यू निकालनी है और उनके बीच में डिफरेंस फाइंड आउट करना है। तो phi 1 किस सरफेस के लिए, ये देखो आप ABCD। अब ABCD surface को मार्क करो बेटा, ABCD surface को देखें बेटा तो ये वाली सरफेस है देखो। अब ये देखो इस सरफेस से कितना फ्लक्स पास होगा। फ्लक्स के लिए आपको इलेक्ट्रिक फील्ड को देखना पड़ेगा। इलेक्ट्रिक फील्ड के दो पार्ट हैं, एक तो आई कैप और एक जे कैप। आई कैप वाला पार्ट देखें तो उसकी डायरेक्शन एक्स एक्सिस के अलोंग होगी और वैल्यू कितनी है फोर एक्स। एक्स एक्सिस के अलोंग मतलब इस तरफ, देखो एक्स एक्सिस इस तरफ है तो इस सरफेस के ये पैरेलल रहेगा इलेक्ट्रिक फील्ड फोर एक्स वाला, फोर एक्स मतलब ई एक्स लिख सकते हो आप इसको चाहो तो। तो ये इसके पैरेलल आया, इसका मतलब इस फेस से ये पास नहीं हो रहा, तो इसका फ्लक्स कितना हो गया जीरो, परपेंडिकुलर है ना, इसका सरफेस एरिया ऊपर आएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड ये वाला तो जीरो हो गया फ्लक्स। नेक्स्ट देखो जे कैप वाला, जे कैप वाला किस तरफ होगा, जे कैप वाला इस तरफ आएगा ना, लेकिन नेगेटिव का है, माइनस का y square plus one j cap है, तो मतलब वो जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो उस तरफ होगा, लेकिन वो मतलब वाई डायरेक्शन में होगा, नेगेटिव वाई डायरेक्शन में होगा, लेकिन इस सरफेस का तो एरिया तो जेड के लोंग है, तो फिर डॉट प्रोडक्ट कितना हो गया जीरो। तो इसका मतलब ये जो फील्ड है इस फील्ड का इस पूरे फेस से फ्लक्स कितना पास हो रहा है जीरो बेटा, तो फाइव वन कितना आ गया जीरो आ गया। हो गया क्लियर, तो ये क्लियर हो गया हमें। अब हम दूसरी सरफेस को देख लेते हैं, चलो तो फाइव वन के लिए जीरो, फाइव टू देखो बीसीजीएफ, बीसीजीएफ देखो तो बी, बीसीजीएफ तो ये वाला फेस है देखो। अब इस फेस से फ्लक्स हमें फाइंड आउट करना है, तो इसके लिए हमें फील्ड को देखना पड़ेगा। Four x i cap, i cap मतलब बोले तो इस तरफ, तो ये वाला फील्ड इस तरफ है देखो फोर एक्स वाला, सही है। और minus y square plus one j cap, तो जे कैप वाला देखा जाए तो वाई, वाई डायरेक्शन में है, तो इसका मतलब वो इस सरफेस के पैरेलल ही होगा, पैरेलल होगा नेगेटिव वाई डायरेक्शन में, तो इसका एरिया वेक्टर तो एक्स के अलोंग है, लेकिन वो जो ये वाला जो पार्ट है इलेक्ट्रिक फील्ड का ये माइनस वाई डायरेक्शन में है, तो इसका मतलब इस फील्ड का फ्लक्स कितना हो जाएगा जीरो हो जाएगा। तो फाई टू जो है वो फोर एक्स के कारण ही प्रेजेंट होगा और उसका फ्लक्स कितना आएगा फोर एक्स इंटू में एरिया बेटा, क्योंकि इस पूरे फेस का जो एक्स कोऑर्डिनेट है वो कांस्टेंट है। एक्स कोऑर्डिनेट अगर मैं आपसे पूछूं तो कितना है थ्री तो है, है ना, थ्री थ्री थ्री, ये देखो थ्री थ्री, तो फोर इंटू थ्री मतलब ट्वेल्व, तो 12 न्यूटन पर कूलाम ये फील्ड है इसके फेस पर हर पॉइंट पर, और ये फील्ड इस तरफ है, और फील्ड को ई को अगर मैं एरिया से मल्टीप्लाई कर दूं तो हमारे पास फ्लक्स आ जाएगा। तो एरिया कितना आएगा इसका, एरिया अगर हम फाइंड आउट करें बेटा तो इस पॉइंट का अगर आप देखो तो y coordinate कितना है, 2 है, इसका मतलब ये लेंथ जो है वो 2 के इक्वल है, और z coordinate कितना है, ये देखो हाइट जो है वो भी 2 के इक्वल है, देखो ये 2, तो हाइट 2, ये लेंथ 2, तो 2 इंटू टू फोर हो गया। तो एरिया इस फेस का 4 के इक्वल है, तो 4 को इससे मल्टीप्लाई कर दूंगा तो वैल्यू कितनी आई, 48, आया कि नहीं आया? तो five one minus five two का मॉड्यूलस है, ये मॉड्यूलस पूछा बेटा, मोड, ठीक है। तो five one minus five two का मॉड्यूलस कितना आ जाएगा, 48 आ जाएगा, और विद साइन अगर पूछे तो माइनस का 48 आ जाएगा, ठीक है, उसमें कोई इशू नहीं है, ठीक है बेटा। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं बेटा। चलिए तो question number 56, a body is moving in a low circular orbit about a planet of mass capital M and radius capital R. The radius of the orbit can be taken to the R itself. The, then the ratio of the speed of this body in the orbit to the escape velocity from planet is very simple. Orbital speed आप जानते हो बेटा planet की, that is VO, and VO is equal to under root GM by R. और escape velocity अपन अच्छे से जानते हैं VE equals to under root 2GM by R. हमसे इन दोनों का केवल रेशियो पूछा है बेटा, है ना। तो VO और VE का रेशियो अगर अपन देखें तो वन रेशियो रूट टू आ जाएगा, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन बेटा इसका करेक्ट हो गया। तो ये था अपना सिंपल सा क्वेश्चन। चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number 57, a particle of charge Q and mass m is subjected to an electric field E is equal to E naught 1 minus ax square. In the x direction where A and E naught are constant, initially the particle was at rest x equals to 0. Other than the initial position, uh, the kinetic energy of the particle becomes 0 when the distance of the particle from the origin is. बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, देखिए गौर से देखना आप। इलेक्ट्रिक फील्ड हमें दे रखा है बेटा यहाँ पर, है ना। इलेक्ट्रिक फील्ड हमें यहाँ पर गिवन है, हाँ बेटा, तो इलेक्ट्रिक फील्ड हमें गिवन है यहाँ पर E equals to E naught one minus A x square in the x direction. ये डायरेक्शन x है, ठीक है, ये y direction assume कर लिए, ये ओरिजिन है और इस तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड प्रेजेंट है। वैसे E की वैल्यू जो है वो आपको दे रखी है E naught one minus A x square, है ना, और ये कांस्टेंट है A और E नॉट जो है। अच्छा, यहां पर जो E है वो x direction में इंडिकेट कर रहा है, लेकिन x की वैल्यू जैसे जैसे इंक्रीज होगी ये वाली क्वांटिटी नेगेटिव भी हो सकती है। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि E की वैल्यू जीरो कहां पे है, तो E की वैल्यू जीरो हो रही है one minus A x square बराबर जीरो, तो x बराबर वन बाई ए का अंडर रूट, वन बाई ए का अंडर रूट। इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं हमको ये पोजीशन मिलेगी यहां पर जहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो जीरो आएगा। यहां पर E zero है, कंफर्म है, और यहां अगर E zero है तो ये वाले डिस्टेंस आप इजीली बता सकते हो बेटा, यहाँ से यहाँ तक वाली वैसे, ठीक है। लेकिन इस क्वेश्चन को हम डायरेक्ट भी वैसे सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि हमसे ये पूछा है कि पार्टिकल की काइनेटिक एनर्जी, अ, जो है वो मूल बिंदु से या ओरिजिन से कितना डिस्टेंस पर वापस जीरो हो जाएगी। यहाँ से आपने पार्टिकल को रिलीज किया है, है ना, यहाँ से आपने पार्टिकल को रिलीज किया है, तो कहाँ पर वापस जो है इसकी, अ, जो काइनेटिक एनर्जी है वो जीरो हो जाएगी। तो एक चीज़ देखो, अगर अपन डायरेक्ट वैसे सोचें, वैसे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का ट्राई करें, जैसे आपने पार्टिकल को यहाँ से रिलीज किया, ठीक है, पार्टिकल का चार्ज है क्यू, है ना, तो इस चार्ज पे लगने वाला जो फोर्स होगा वो क्यू ई के अलोंग होगा, that is Q E. तो एक्सेलरेशन कितना आएगा पार्टिकल का, क्यू ई बाय एम, ठीक है। और इस इंस्टेंट पे पार्टिकल की वेलोसिटी मान लीजिए वी है, तो वेलोसिटी अगर वी है, ठीक है, तो उस केस में आप ये देखो कि जो एक्सेलरेशन है उसको मैं लिख सकता हूं v, अ, इंटू में dv by dx acceleration को, और बेटा a की जो वैल्यू है वो आ जाएगा Q E by M, Q by M into E, और ई की वैल्यू कितनी बेटा, E naught one minus A X square, है ना, ये वैल्यू आ गई। तो v dv is equal to Q E naught by M, यहाँ पे one minus A x square d x आ गया। Then आप इसको इंटीग्रेट करोगे। अच्छा, इनिशियल वेलोसिटी कितनी थी, जीरो थी, और जब ज-, वापस जाके जब रुकेगा, जब काइनेटिक एनर्जी जीरो होगी तब भी तो स्पीड जीरो होगी, तब भी वेलोसिटी जीरो होगी। तो x बराबर जीरो पे तो जीरो है ही वेलोसिटी, तो x बराबर कौन सी पोजीशन पर, मान लीजिए x बराबर x पर वापस स्पीड जीरो हो गई, तो ये वाला पार्ट तो पूरा जीरो ही हो जाएगा। और इस वाले पार्ट की बात करें, Q naught, Q E naught by M तो कांस्टेंट है, बाहर है, one minus A x square का इंटीग्रेशन करेंगे तो कितना आएगा, वन का तो आ जाएगा x minus A x square का आ जाएगा a x cube by three, और बराबर क्या करना है हमें, बराबर जीरो करना है, तो बाकी तो सारा पार्ट हट जाएगा ना, इसको हमें सॉल्व करना है यहाँ पर बेटा। तो यहाँ से वैल्यू कितनी आएगी फिर अगर आप देखें तो, तो x minus a x cube by three, then we have x bracket में one minus a x square by three is equal to zero. X बराबर जीरो पे तो स्पीड जीरो थी ही, और वन बराबर a x square by three पर भी, मतलब एक्स की कौन सी वैल्यू, एक्स बराबर थ्री अपॉन में ए का अंडर रूट, अगर एक्स की वैल्यू ये रखोगे, इससे सॉल्व कर लोगे, एक्स की वैल्यू आ जाएगी। तो इस पोजीशन पर भी स्पीड वापस जीरो हो जाएगी, काइनेटिक एनर्जी जीरो हो जाएगी बेटा। तो वैल्यू क्या आ जाएगी, root three A by root three by A, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाँ बेटा, question number 58, 10 charges are placed on the circumference of a circle of radius r with constant angular separation between successive charges. Alternate charges 1, 3, 5, 7, 9 have charge plus q each, while 2, 4, 6, 8, 10 have charge minus q each. The potential V and the electric field E at the center of the circle are respectively. तो पोटेंशियल और इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू फाइंड करनी है हमें। अगर आप काउंटिंग करो तो टोटल जो नंबर ऑफ चार्ज है वो 10 है, ये भी 5 है देखो, और इस तरफ भी 5 है, लेकिन 5 तो पॉजिटिव और 5 नेगेटिव है और सर्कल के सरकमफ्रेंस पे है, तो सभी चार्ज से जो डिस्टेंस आएगी सेंटर के लिए वो तो आर ही होगी ना। तो ये 1 3 5 7 9 जो तो पॉजिटिव हैं, तो K Q by R, K Q by R, K Q by R, K Q by R, मतलब 5 के क्यू बाई are. और नेगेटिव चार्ज जो है वो भी सरकम, वो भी पेरिफेरी पे ही है, तो उनके कारण कितना आएगा, again minus K Q by R, minus K Q by R, मतलब माइनस का 5 के क्यू बाई are. तो टोटल जो पोटेंशियल आएगा सेंटर पॉइंट ऊपर वो तो जीरो आएगा, है ना। तो पोटेंशियल is zero. अब जीरो बेटा केवल फर्स्ट एंड सेकंड ऑप्शन में है, लेकिन इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड फर्स्ट ऑप्शन में जीरो दे रखा है और सेकंड में ten Q by four pi epsilon naught R square दे रखा है, तो इसको चेक करना जरूरी है। तो टोटल नंबर ऑफ चार्ज कितने हैं, 10 हैं, और वो इक्वी डिस्टेंस पे रखे हुए हैं। अगर वो 10 चार्ज इक्वी डिस्टेंस पर हैं और वो सर्कल के सरकमफ्रेंस पे भी हैं, तो ये कह सकते हैं वो डेफिनेटली एक रेगुलर पॉलीगन बनाएगा। 10 है तो 10 से रेगुलर पॉलीगन डेफिनेटली बनेगा, है ना। जैसे अगर ये तीन चार्ज हो, अगर ये चार चार्ज होते, 4 चार्ज है ना, चार चार्ज होते तो स्क्वायर बनता, तो स्क्वायर बनता तो एक पॉजिटिव फिर नेगेटिव फिर पॉजिटिव फिर नेगेटिव, I think ये अल्टरनेटिवली ऐसे चार्ज रखे हैं। तो अब अगर आपसे ये पूछा जाए कि सेंटर पॉइंट पे कितना होता, तो इस प्लस क्यू के कारण इस तरफ आता, इस प्लस क्यू के कारण इस तरफ आता, तो टोटल जीरो हो गया। माइनस क्यू के कारण इस तरफ आता, इस माइनस क्यू के कारण इस तरफ आता, तो ये भी जीरो कर दिया, मतलब इसने भी एक दूसरे को कैंसिल आउट कर दिया, तो टोटल कितना आता, जीरो। अगर 5 होते तो, तो फिर कॉम्बिनेशन नहीं बन पाता। 6 होते तो रेगुलर हेक्सागन बनता। रेगुलर हेक्सागन में अगेन देखा जाए बेटा कुछ इस टाइप से ये डायग्राम बनेगा, plus minus plus minus plus minus. तो अगर मैं यहां पे देखूं इस पॉइंट पर बेटा, इस पॉइंट पर अगर अपन बात करें तो प्लस माइनस के कारण फील्ड इस तरफ आएगा, प्लस माइनस के कारण फील्ड इस तरफ आएगा, इस प्लस माइनस के कारण फील्ड इस तरफ आएगा। ये अगेन दोनों जो हैं, तीनों जो वेक्टर्स हैं वो इक्वल मैग्नीट्यूड के हैं, इनके बीच में एंगल 120 120, तो रिजल्ट में कितना आएगा, जीरो आएगा। तो ये यहां पर पूरी तरह से क्लियरली पता लग रहा है कि 4 नंबर, 6 नंबर, 8 नंबर, 10 नंबर पे जो चार्ज अल्टरनेटिवली अगर आप रखोगे बेटा, तो उनका जो इलेक्ट्रिक फील्ड है उसका जो रिजल्टेंट है सेंटर पॉइंट पर वो डेफिनेटली जीरो आएगा। सिमेट्रिकली आप ये कह सकते हो बेटा। बाकी आप एंगल से ड्रॉ करके उससे आइडिया लगा सकते हो एरो किस तरफ जा रहे हैं, ठीक है। तो इस वे से बेटा आप इसको चेक कर सकते हो और इसका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा बेटा, फर्स्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पेज पर चलें। ओके बेटा, on the x axis and at a distance x from origin the gravitational field due to mass distribution is given by ax upon x square plus a square power 3 by 2 in the x direction. The magnitude of gravitational potential on the x axis at a distance x taking its value to be 0 at infinity is. Potential निकालना है। अगर आप इस फॉर्मूला को देखो बेटा तो ये फॉर्मूला कहीं ना कहीं रिंग का जो फील्ड होता है उससे रिलेटेड है, एक्सिस पे, है कि नहीं है। और एक्सिस पे जो रिंग है, सॉरी रिंग के जो एक्सिस पे फील्ड जो होता है gravitation field, that is G M into x upon x square plus a square whole power three by two होता है। ये फील्ड होता है।
और पोटेंशियल की बात करें उसी रिंग के लिए, पोटेंशियल होता है, वैसे नेगेटिव में होता है लेकिन इसने value positive, I think positive assume करके इसको सॉल्व किया है, है ना। तो जी एम अपॉन में पोटेंशियल की बात कर रहा हूं, X square plus A square का अंडर रूट, ये है ना। तो यहां से काफी मिलता जुलता है और इसको अगर मैं कंपेयर करूं इससे तो जीएम की वैल्यू ए के बराबर है, तो यहाँ पे जो जीएम है ना वो ए के बराबर, तो ए अपॉन में under root X square plus A square आ जाएगा। तो देखो अगर आपको फॉर्मूला डायरेक्ट ध्यान है, दिखते ही पता लग जाता है अच्छा ये फॉर्मूला उसका है, हालांकि इसने मेंशन नहीं कर रखा, तो उससे आप डायरेक्ट आप फॉर्मूला निकाल सकते हो पोटेंशियल के लिए, ए अपॉन में root of X square plus A square. बाकी इसका एक और तरीका है, एक और मेथड है, वो आप जानते हो। आ, जो ई है, ये ई का रिलेशन है बेटा, और ई से वी कैसे निकाला जाता है, dV equals to minus of E dot dx करके, है ना। तो ये जो ई की वैल्यू है आप यहां रख दीजिए, एक्स की वैल्यू, एक्स पर आपको पोटेंशियल फाइंड आउट करना है और एक्स की वैल्यू जब इन्फिनिटी हो जाएगी तो पोटेंशियल की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, है ना। तो इसको आप इंटीग्रेट करके सॉल्व कर लीजिए, फर्स्ट ऑप्शन ही इसका करेक्ट आएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ें, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। Two charged thin infinite plane sheets of uniform surface charge density sigma plus and sigma minus, mod of sigma जो है पॉजिटिव जो है वो सिग्मा माइनस से ज्यादा है, ठीक है। Intersect at right angles, which of the following best represents the electric field lines for this system? बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। तो दो प्लेन से अगर आप इसमें डायग्राम में देखें तो ये वाला पॉजिटिव है, ये वाला सॉरी ये वाला नेगेटिव है और ये वाला पॉजिटिव है। अगर बेटा मैं आपसे इस पॉइंट पे पूछूं फील्ड किस तरफ आएगा, तो बड़ा आसानी से आप बता सकते हो। इस नेगेटिव वाले के कारण फील्ड इस तरफ आएगा, कांस्टेंट आएगा sigma by two epsilon naught, और वो डिस्टेंस पे भी डिपेंड नहीं करेगा। और प्लस वाले के कारण किस तरफ आएगा, इस तरफ आएगा, बोलो प्लस वाले के कारण इस तरफ आएगा, तो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरफ आया ना, तो इस तरफ आएगा फील्ड, ये कंफर्म है, और उसकी डायरेक्शन भी नहीं बदलेगी क्यों, कांस्टेंट है, वैल्यू कांस्टेंट है। और यहां पे देखा जाए तो इस माइनस सिग्मा के कारण इस तरफ आएगा और प्लस सिग्मा के कारण जो है वो इस तरफ जाएगा, तो फील्ड किस तरफ आया, इस डायरेक्शन में आया, इसके कारण इस तरफ जाएगा, ये भी कांस्टेंट रहेगा। यहां पर देखो तो प्लस सिग्मा के कारण इस तरफ आएगा, ये पॉजिटिव है ना, इस तरफ आएगा अवे फ्रॉम the surface, और ये माइनस है तो इसकी तरफ आएगा, तो फील्ड किस डायरेक्शन में आया, इस तरफ आ गया। तो यहां पर अगर फील्ड की बात करें बेटा, तो <clears throat> यहां अगर हम फील्ड की बात करें इस पॉइंट पर, तो फील्ड इस तरफ आएगा, यहां देखा जाए तो फील्ड इस तरफ आएगा, यहां देखा जाए फील्ड इस तरफ आएगा, और यहां देखा जाए तो फील्ड किस तरफ जाएगा, देखो सोचो, इस तरफ जाएगा, है ना। तो कुछ इस टाइप से पैटर्न बनना चाहिए और वो एक ही पैटर्न में दिख रहा है बेटा, सेकंड ऑप्शन, और किसी में मैच नहीं हो रहा। आ, <clears throat> हाँ अच्छा ठीक है, सही बात है, फोर्थ भी मैच कर रहा है <clears throat> और सेकंड भी मैच कर रहा है, ठीक है। फर्स्ट एंड थर्ड तो यहां से एलिमिनेट हो गए। लेकिन इसमें सेकंड एंड फोर्थ में केवल स्लोप का इफेक्ट पड़ रहा है, स्लोप का फर्क पड़ रहा है ना, स्लोप का फर्क पड़ रहा है। सिग्मा पॉजिटिव जो है वो ज्यादा है सिग्मा नेगेटिव से। सिग्मा पॉजिटिव अगर ज्यादा है तो इसका फील्ड ज्यादा स्ट्रांग होगा ना, ये वाला सिग्मा नेगेटिव वाला कम होगा तो ये वाला ज्यादा स्ट्रांग होगा, तो इसका एरो ज्यादा बड़ा होगा लेंथ में और इसका एरो छोटा होगा, तो इसका मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड जो आएगा, रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड, वो कहीं ना कहीं इस तरफ जाएगा, तो थोड़ा इंक्लाइंड होगा ऐसे। समझ बात, ये वाला एंगल थोड़ा ज्यादा होगा, तो उसके अकॉर्डिंग सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसमें थोड़ा ऐसे झुका हुआ है तो ये फिर इनकरेक्ट हो जाएगा। ठीक है, सेकंड ऑप्शन बेटा यहाँ पर करेक्ट हो चुका है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। Question number 61, two point charges of value 4q and minus q are kept on x axis at x equals to minus d by 2 and x equals to d by 2. Yes. If another point charge of value small q is taken from origin to d, r barabar d, along the semicircle as shown in the figure, then the energy of this charge will be, energy जो है चार्ज की वो क्या होगी, इंक्रीज होगी डिक्रीज होगी, उसके अकॉर्डिंग बेटा अपन को ऑप्शन बताना है। ठीक है, चलिए तो हम एक लाइन ड्रॉ कर देते हैं बेटा। ठीक है, एक लाइन यूं ड्रॉ कर दिया मैंने, ये ओरिजिन आ गया, इस लाइन को थोड़ा सा एक्सटेंड कर देते हैं यहाँ पर। ठीक है, यहाँ पर हम चार्ज को मेंशन कर देते हैं बेटा। तो एक तो है फोर क्यू अपने पास और एक है माइनस क्यू, और दोनों की डिस्टेंस जो डी बाई टू है, ये वाले डिस्टेंस भी डी बाई टू के इक्वल है और ये वाले डिस्टेंस भी डी बाई टू के इक्वल है, और एक ये ओरिजिन है और सेंटर से डी डिस्टेंस, मतलब डी डिस्टेंस कहीं ना कहीं यहाँ पे आएगा बेटा, ये पॉइंट है पी। ठीक है, तो आप चार्ज पार्टिकल को यहां से लेके जाओगे इस पोजीशन से, राइट। तो चार्ज की वैल्यू कितनी है, small q. Small q charge को आप बेटा इस पोजीशन से यहां से यहां पे लेके जा रहे हो, तो इसके लिए पूछा है कि एनर्जी में क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो नेक्स्ट पेज पे चलते हैं, फिर देखते हैं। सबसे पहले ये देखो, इन दोनों चार्ज के कारण इस पॉइंट पर पोटेंशियल कितना आएगा, इस पोजीशन पर पोटेंशियल की वैल्यू इजीली अपन कैलकुलेट कर सकते हैं। के क्यू बाय are वाला फॉर्मूला हम लगाते हैं। ठीक है, तो इसके कारण पोटेंशियल कितना आएगा, फोर के क्यू बाय are, इसके कारण माइनस के क्यू बाय are, तो फोर एंड माइनस वन तो थ्री बचेगा, तो three K Q by R and R is D by two, D by two, तो ये सिक्स हो जाएगा बेटा। तो ये वैल्यू सिक्स हो गई। पोटेंशियल आ गया, पोटेंशियल को अगर मैं क्यू से मल्टीप्लाई कर दूं तो मेरे पास एनर्जी आ जाएगी इसकी। अरे V into Q करोगे तो एनर्जी आ जाएगी ना, तो ये एनर्जी इस चार्ज की है यहाँ पर, ये इनिशियल एनर्जी है। अब यहाँ पर P point पर एनर्जी निकालनी है हमें, तो P point पर पोटेंशियल निकाल लो। तो P point पर बेटा फोर क्यू के कारण पोटेंशियल निकालना पड़ेगा सबसे पहले। तो ये डिस्टेंस कितनी है, D के इक्वल है एग्जैक्टली यहां से यहां तक, तो D and D by two कितना आ जाएगा, थ्री डी बाई टू। तो फोर क्यू के कारण यहां पर पोटेंशियल कितना आएगा, K four Q by three D by two, three D by two, तो ये एट हो जाएगा। और माइनस क्यू के कारण यहां पर कितना आएगा, माइनस के क्यू बाय ये कितना बचेगा, डी बाई टू ना, तो ये डी बाई टू।
ठीक है, तो इस क्यू से डिस्टेंस बचेगा d by two minus Q से, और उससे आ जाएगा three D by two, three D by two तो ये एट हो जाएगा और ये डी बाई टू टू ऊपर चला गया। तो यहाँ से थ्री से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो, ये थ्री हो गया, ये सिक्स हो गया, तो ये एट माइनस सिक्स मतलब two K Q by three D. तो ये हमने पोटेंशियल कैलकुलेट कर लिया इस पी पॉइंट पर। तो पोटेंशियल को अगर मैं क्यू से मल्टीप्लाई कर दूंगा, इस चार्ज को जब यहां लेके जाओगे क्यू से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो आपके पास एनर्जी आ जाएगी बेटा, तो क्यू स्क्वायर हो जाएगा ये। तो अब आप देख सकते हो एनर्जी पहले की तुलना में घट चुकी है, डिक्रीज हो चुकी है। और मैं डिफरेंस अगर निकाल लूं इनिशियल में से फाइनल, तो डिक्रीमेंट हमारे पास आ जाएगा। तो सब्ट्रैक्शन कर दीजिए बेटा, और कुछ नहीं है। सब्ट्रैक्शन करोगे तो इसमें से वो घटाना है, इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, इसको भी थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, तो ये एटीन हो गया। एटीन माइनस टू कितना आ जाएगा, एटीन माइनस टू आ जाएगा sixteen, sixteen K Q square by three D. ये करेक्ट ऑप्शन आ जाएगा बेटा इसका, ठीक है। चलो देखो करेक्ट ऑप्शन क्या है। तो सिक्सटीन के क्यू स्क्वायर, अच्छा फोर पाई एप्सिलॉन नोट है तो उसको देखना पड़ेगा हमें। तो यहां से हमारे पास वैल्यू कितनी आएगी बेटा, देखो तो sixteen hmm decreases by four K Q square by, yes ठीक है ओके। ये देखो ये ऑप्शन मैच कर रहा है हमारे पास, फोर्थ ऑप्शन। यहाँ पर फोर क्यू स्क्वायर है, यहाँ पर सिक्सटीन, अच्छा के है ना, मल्टीप्लाई में के की वैल्यू हो जाएगी फोर पाई एप्सिलॉन नोट, नीचे डिवाइड में फोर से कट जाएगा, फोर बचेगा एंड नीचे आ जाएगा थ्री पाई एप्सिलॉन नोट, तो वैल्यू आ जाएगी four Q square by three pi epsilon naught D. Fourth option इसका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पेज पे चलें बेटा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ चुके हैं हम और अब है क्वेश्चन नंबर 62, पढ़िए। Concentric metallic hollow spheres of radii r and 4r holds charges q1 and q2 respectively. Given the surface charge densities of the of the concentric spheres are equal, the potential difference VR minus V4R, मतलब दोनों स्फीयर के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस पूछा है, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि कोसेंट्रिक स्फीयर्स अगर आप लेते हो, चार्ज उन पे दिया आपने Q1 Q2 दिया, तो बेटा पोटेंशियल डिफरेंस अंदर वाले गोले के चार्ज पे डिपेंड करता, बाहर वाले गोले के चार्ज पे डिपेंड नहीं करता, अगर आपने ग्राउंड वगैरह नहीं कर रखा है तो। क्लियर, बाहर वाले गोले के चार्ज पर उस केस में पोटेंशियल डिफरेंस डिपेंड नहीं करेगा। तो पोटेंशियल डिफरेंस कितना आएगा इन दोनों की सरफेस के बीच में पूछा बेटा, delta V is equal to K Q one, ये आ गया bracket one by R one which is R minus one by R two मतलब फोर are. चलो सिंपल वैल्यू आ गई। तो यहां से क्यू वन के की वैल्यू बेटा फोर पाई एप्सिलॉन नोट है, डिवाइड में रख दीजिए, और यहाँ पे अगर आप एलसीएम लोगे तो one minus one by four, three by four, right, three by four R. तो ये ऑप्शन आप चेक कर लीजिए। तो थ्री क्यू वन अपॉन में सिक्सटीन पाई एप्सिलॉन नोट are, और ये बेटा फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर पूरी तरह से मैच कर रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, the mass density of a planet of radius capital R varies with the distance R from its centre as rho R, this is rho R, right? Rho R equals to rho naught bracket 1 minus r square by capital R square. The gravitational field is maximum at. Field की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है और वो भी मैक्सिमम कहां पे होगा फील्ड, ठीक है। तो हमें फर्स्ट ऑफ ऑल फील्ड की वैल्यू यहां पर कैलकुलेट करनी पड़ेगी, ठीक है। फील्ड की वैल्यू देखो अपन कैलकुलेट करते हैं। यहां पर बेटा डेंसिटी जो है ना वो वेरी कर रही है, ठीक है, डेंसिटी यहां पर वेरी कर रही है। तो <clears throat> चलिए देखो, तो ये स्फीयर मैंने कंसीडर किया है यहां पर, राइट। एक और कंसीडर कर लेते हैं, इसमें कलर ये फिल कर लेते हैं, ठीक है। तो ऐसा कुछ है, डेंसिटी वेरी कर रही है डिस्टेंस के साथ, ठीक है। तो ये डिस्टेंस मैंने आर कंसीडर कर ली बेटा, है ना, और आर के साथ ये वेरी करेगा डेंसिटी। तो आर डिस्टेंस पर मैंने डी आर थिकनेस का एक शेल एज्यूम कर लिया और इसकी डेंसिटी आपको पता ही है, ठीक है। और यहां पर ये डिस्टेंस जो है ना, ये डिस्टेंस मैंने सपोज आर डैश एज्यूम कर ली और मुझे आर डैश डिस्टेंस पर, आर डैश डिस्टेंस आप कह दो, आर डैश डिस्टेंस पर मुझे इलेक्ट्रिक फील्ड की, सॉरी ग्रेविटेशनल फील्ड की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, ठीक है। तो जो डी आर थिकनेस का जो शेल बन रहा है, इस डी आर के थिकनेस के शेल के कारण इस पॉइंट पर जो ग्रेविटेशन फील्ड होगा उसकी डायरेक्शन इसी तरफ होगी टुवर्ड सेंटर, और उस फील्ड की वैल्यू कितनी आएगी, DE is equal to G D M by R square, but R कौन सा होगा, आर डैश होगा, सेंटर से डिस्टेंस आर डैश है, ठीक है। जिस पॉइंट पे आपने पूछा वो तो पॉइंट फिक्स है ना। तो जी डी एम की वैल्यू क्या आएगी, रो इंटू डीवी, रो की वैल्यू आपके पास है बेटा rho naught one minus R square by capital R square, या तो आ गया रो इंटू डीवी, डीवी आ जाएगा बेटा four pi R square D R, ये जो शेल आपको नजर आ रहा है, है ना, आर डिस्टेंस पे तो है ये, ये आ गया डीएम पूरा अपॉन में R dash square, R dash square. अब आप इसको इंटीग्रेट कर दो तो फील्ड की वैल्यू आ जाएगी। जीरो से कहां तक लेके जाना है, आर डैश तक लेके जाना है मुझे, इसको जीरो से आर डैश तक लेके जाना है, इस पॉइंट पर मुझे फील्ड फाइंड आउट करना है बेटा। तो यहां से अगर आप इसको सॉल्व करोगे, ठीक है, सॉल्व करोगे तो नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। देखो इसको मैं थोड़ा शिफ्ट कर दूं बेटा, ओके, इसको हम सॉल्व करें तो यहाँ से E is equal to आ गया जी रो नॉट, ये कांस्टेंट है, फोर पाई भी कांस्टेंट है, फोर पाई, ठीक है, और आर डैश स्क्वायर ये भी कांस्टेंट है, ये बाहर आ गया, ठीक है। ब्रैकेट के अंदर बात करें बेटा तो ये आर स्क्वायर से ये आर स्क्वायर आ जाएगा मल्टीप्लाई में, और ये आर की power four by R square आ गया, ठीक है। गौर से देखिएगा, आर स्क्वायर माइनस आर की पावर फोर हो जाएगा और इंटू में डी आर, और फिर जीरो से आर डैश तक आपको इसको लेके जाना है, ठीक है। इंटीग्रेट करते हैं, चलो इंटीग्रेट करोगे तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी बेटा, ये आ जाएगा आर क्यूब बाई थ्री, ये वाली क्वांटिटी तो पूरी कांस्टेंट है, ठीक है, वैसे फोर पाई है, चलो लिख देते हैं क्योंकि आर डैश आ रहा है इसके अंदर, तो आर की पावर फोर, सॉरी आर की पावर थ्री बाई थ्री और आर डैश है तो आर डैश की power three by three minus, यहां पे चलें तो आर की पावर फाइव, तो आर डैश की power five by five R square, ठीक है, ये वैल्यू आ गई हमारे पास यहां पर। तो ये फील्ड आ चुका है आर डैश डिस्टेंस पर, ठीक है, और आर डैश अगर आर हो तो, तो फिर आर डैश की वैल्यू आर रख दो, आर डिस्टेंस पर अगर अपन से पूछे तो, तो आर डैश की वैल्यू आप आर भी सिंपली रख सकते हो। तो यहां पर मैं आर की टर्म्स में लिखूं फील्ड की वैल्यू तो कितनी आएगी, देखो ये वाली क्वांटिटी कांस्टेंट मान लो पूरी पूरी, के मान लो, चलो ये आर स्क्वायर और ब्रैकेट में क्या आ गया R cube by three minus R की power five by five R square, ये फील्ड आ गया। आर स्क्वायर से अंदर डिवाइड कर दो तो के ये आ जाएगा बेटा आर बाई थ्री माइनस ये R cube by five R square. ये लो फील्ड आ चुका है, वो भी डिस्टेंस आर की टर्म्स में, और हमें आर की ई की मैक्सिमम वैल्यू फाइंड आउट करनी है आर के साथ। तो ये ई है बेटा, और ई की मैक्सिमम वैल्यू के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, डी बाई डी आर करना पड़ेगा। डी बाई डी आर मतलब मैक्सिमम वाली कंडीशन या मिनिमम वाली कंडीशन जो है। तो फर्स्ट कंडीशन आप जानते हो, आपको आर के रेस्पेक्ट में इसको डिफरेंशिएशन करना पड़ेगा। डिफरेंशिएट करोगे तो आर का आर के रेस्पेक्ट में वन हो जाएगा, यहाँ पे वन बाई थ्री आ गया, यहाँ पे बेटा three R square upon five R square आ गया, ठीक है, एंड बराबर क्या कर दोगे इसको जीरो, ठीक है। तो यहां से देखो one by three is equal to three R square by five R square आ जाएगा। हमें स्मॉल आर की वैल्यू पूछी है तो five R square by nine equals to small R square. तो आर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, root five R by three, है ना। तो चलो देखते हैं कौन सा ऑप्शन इसका करेक्ट है बेटा। रूट फाइव, ये देखो यहां पर आपको नजर आ रहा होगा, तो ये यहां पे देखो ये क्लियरली विजिबल है, small R equals to root five by nine into R, क्योंकि वो थ्री थ्री हो जाएगा ना वहां से। तो इसके अकॉर्डिंग आप ई की जो वैल्यू है, ई की मैक्सिमम वैल्यू या मिनिमम वैल्यू पूछे, यहाँ पर वैसे देखा जाए तो आपसे क्या पूछा है, ई की मैक्सिमम वैल्यू है, तो बाकी इसको डबल डिफरेंशिएट करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ऑलरेडी इसने दे रखा है, तो हमें तो केवल इसका फर्स्ट पार्ट ही डील करना है, एक बार डिफरेंशिएट करना आर के रेस्पेक्ट में और उसको जीरो के बराबर करके वहां से आप रिलेशन फाइंड आउट कर सकते हो। तो देख सकते हो आप again variable density, variable mass density, variable charge density एक स्फीयर के अंदर है, फील्ड की वैल्यू बताओ क्या है, पोटेंशियल की वैल्यू बताओ क्या है, कैविटी बना दी, इस टाइप के क्वेश्चंस बहुत बार एग्जाम में पूछे गए हैं बेटा।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। Question number 64, two isolated conducting spheres S1 and S2 of radius 2 by 3r and 1 by 3r have 12 microcoulomb and minus 3 microcoulomb charges respectively and are at a large distance from each other. They are now connected by a conducting wire. A long time after this done, the charges on S1 and S2 are respectively. बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है ये, है ना, बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट पर है। दो स्फीयर हैं आपके पास, दोनों स्फीयर की रेडियस R1 R2 है और दोनों पे चार्ज मान लीजिए Q1 Q2 है, है ना। दोनों को जब किसी वायर से जब आप कनेक्ट करते हो तो दोनों में चार्ज का ट्रांसफर होता है। कब तक होता है? जब तक कि दोनों का पोटेंशियल सेम नहीं हो जाए। और जो कॉमन पोटेंशियल होता है बेटा, उस पोटेंशियल को हम लिखते हैं इस रिलेशन से, V equals to K Q1 plus Q2 by R1 plus R2। बहुत ही प्यारा सा सिंपल सा रिलेशन है, ये कॉमन पोटेंशियल है। और जब कॉमन पोटेंशियल आ जाता है तो फिर दोनों स्फीयर के ऊपर जो चार्ज है उस चार्ज को कैलकुलेट कर सकते हो बड़ा आसानी से। कैसे? कनेक्ट करने के बाद पोटेंशियल सेम हो चुका है, तो V equals to K Q1 dash by R1। तो फिर चार्ज की वैल्यू कितनी आ जाएगी, Q1 dash की वैल्यू, तो यहां से V जो है ना, V की वैल्यू यहां से आप इसमें रख सकते हो, तो K Q1 plus Q2 by R1 plus R2। ठीक है, यहां से देखो बेटा K से K cut गया और फाइनल स्टेट के अंदर जो चार्ज आएगा फर्स्ट स्फीयर पर Q1 dash equals to Q1 plus Q2 by R1 plus R2 into R1। And similarly दूसरे स्फीयर पे अगर आपसे चार्ज पूछे तो Q1 plus Q2 into R2 upon में R1 plus R2। बस आपको वैल्यू रखनी है और चेक करना है। तो फर्स्ट ऑप्शन अपने चेक कर लेते हैं। यहाँ पर Q1 कितना दे रखा है आपको, 12 माइक्रोकूलम माइनस 3 माइक्रोकूलम, माइक्रो के अंदर है तो आंसर भी माइक्रो के अंदर है, अपॉन में R1 plus R2 two by R, two by three R plus one by three R, तो ये कितना आ जाएगा, आर आ जाएगा R1 plus R2 और इंटू में R1 जो कि टू आर बाई थ्री है। आर से आर कैंसिल आउट हो गया बेटा, और यहाँ से, अ, ट्वेल्व माइनस थ्री पता है नाइन आ जाएगा, नाइन बाई थ्री मतलब थ्री, थ्री इंटू टू सिक्स, ये सिक्स माइक्रोकूलम आ गया। तो फर्स्ट स्फीयर पे जो चार्ज है दैट इज सिक्स माइक्रोकूलम। बाकी ऑप्शन में बस केवल एक ही ऑप्शन मैच कर रहा है सिक्स माइक्रोकूलम के लिए, मतलब फर्स्ट स्फीयर के लिए थर्ड ऑप्शन। अगर आपको थ्री माइक्रोकूलम फाइंड करना है तो उसके लिए आप क्यू टू डैश फाइंड कर लीजिए, Q one plus Q two into R two upon में R one plus R two करके। ठीक है बेटा, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें।
ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, a small point mass carrying some positive charge on it, ठीक है, it is released from edge of a table, there is a uniform electric field in this region in the horizontal direction. Which of the following options then correctly describe the trajectory of the mass? Curves are drawn schematically and are not to scale. ठीक है, एक मेज से आपने इसको छोड़ा है पॉजिटिव चार्ज को, तो यहां पर ये पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है, और जो इलेक्ट्रिक फील्ड है गौर से देख लेना, इलेक्ट्रिक फील्ड हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में है। ये टेबल है, यहां पर ग्रेविटी तो डेफिनेटली एक्ट करेगी, तो ग्रेविटी का फोर्स किधर लगेगा, नीचे mg, और इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण फोर्स किधर लगेगा, इस तरफ, क्योंकि पॉजिटिव चार्ज है। नेट फोर्स किस तरफ आएगा फिर, कुछ इस तरफ आएगा, नेट फोर्स बेटा कुछ इस तरफ आएगा ना, इन दोनों का रिजल्टेंट। इसका मतलब अगर चार्ज पार्टिकल की इनिशियल वेलोसिटी जीरो थी, ठीक है, तो पार्टिकल हमेशा जिस तरफ इसका एक्सेलरेशन है ना, जिसकी डायरेक्शन कांस्टेंट है, उसी तरफ ही पार्टिकल मूव करेगा। पार्टिकल का पाथ कैसा होगा बेटा, स्ट्रेट लाइन, पार्टिकल यूं जाएगा स्ट्रेट लाइन में, क्योंकि दोनों फोर्स कांस्टेंट है तो एक्सेलरेशन भी constant, acceleration constant, direction constant, path straight line, तो पार्टिकल सीधा स्ट्रेट जाएगा बेटा। अब अगर आप डायरेक्शन की बात करें तो देखो इस तरफ एक्स है, इस तरफ वाई है, और इसी के अकॉर्डिंग ये ग्राफ बनाया गया है, तो पॉजिटिव एक्स की तरफ, पॉजिटिव वाई की तरफ, तो उसके अकॉर्डिंग आप देख लीजिए कौन सा ग्राफ बनेगा, स्ट्रेट लाइन ना, स्ट्रेट लाइन देखो केवल फर्स्ट ऑप्शन बेटा मैच कर रहा है, तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। Question number 66, the height h which is, uh, h at which the weight of body will be the same as that at the same depth h from the surface of earth is. Height बतानी है जिसके लिए वेट जो है बॉडी का, ऑब्जेक्ट का, वो सेम है, ठीक है, सेम मतलब बोले तो h height पे जो वेट है वही सेम वेट h depth पर है, तो हाइट पर वेट, डेप्थ पर वेट, वेट होता है मास इनटू में g, तो मास तो सेम ही रहेगा, इसका मतलब g का ही तो रिलेशन है ये। तो ये कह रहा है कि h height पर जो g है और h depth पर जो g है वो g की वैल्यू सेम है, तो बताइए h की वैल्यू कितनी है इन टर्म्स ऑफ r। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। आइए, तो h height पर बेटा g की वैल्यू हम जानते हैं g upon में one plus h by r का होल स्क्वायर होता है, और h depth पर कितना होता है g one minus h by r। तो बराबर मतलब इन दोनों को इक्वल करना है, h g से g cancel out हो गया। अब एक काम करते हैं, h by are को मैं x assume कर लेता हूं, x assume करूं तो इस तरफ तो वन है, ये इधर चला जाएगा तो वन प्लस एक्स का होल स्क्वायर, इस तरफ आ जाएगा वन माइनस एक्स। अब इसको थोड़ा सा सॉल्व करना पड़ेगा हमें, थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। देखिए यहां से ये वन आ गया और इस तरफ चाहें तो अपन लिख सकते हैं one plus x into one minus x, मतलब वन माइनस एक्स स्क्वायर आ गया और वन प्लस एक्स आ गया, ठीक है। यहां से भी पार नहीं पड़ेगी, चलो इसको अंदर मल्टीप्लाई करो, वन प्लस एक्स फिर माइनस एक्स स्क्वायर फिर माइनस एक्स क्यूब, ये वन से वन कैंसिल आउट हो गया बेटा। यहां से देखिए आप एक्स कॉमन आ जाएगा, इसको इधर ले जाइए, ये दोनों तो पॉजिटिव हो जाएंगे, x cube plus x square minus minus x, right, is equal to zero. तो x cube plus x square minus x equals to zero, तो यहां से एक्स कॉमन आ गया बेटा, तो यहां आ जाएगा x square plus x minus one equals to zero. तो एक तो x बराबर जीरो मतलब x बराबर जीरो मतलब बोले तो h बटा r बराबर जीरो, मतलब h बराबर जीरो आ गया, वो तो जीरो है ही, जीरो हाइट पर अगर बात करें तो वो तो जीरो ही रहेगा, वो g रहेगा, सेम रहेगा। लेकिन दूसरा ये इक्वेशन भी जीरो के बराबर आएगी, तो यहाँ से ये क्वाड्रेटिक फॉर्मूला बन रहा है, तो इसको सॉल्व करें तो x बराबर माइनस बी मतलब minus one plus minus plus ही आएगा, अंडर रूट बी स्क्वायर तो one minus minus plus four into a into c by two into one two आ गया, तो रूट फाइव आ जाएगा ये माइनस वन बाई टू, तो root five minus one by two आ रहा है एक्स, और एक्स कितना बेटा एच बाई are है, इसका मतलब एच की वैल्यू कितनी आ जाएगी root five minus one into r by two. तो ये ऑप्शन इसका करेक्ट होगा, और अगर आप गौर से देखो तो ये ऑप्शन बेटा यहां पर पूरी तरह से ही मिल रहा है, देखो ऑप्शन नंबर थर्ड, थर्ड को गौर से देखो तो यही आंसर है, फोर्थ मैच नहीं करेगा इसमें, करेक्ट ऑप्शन थर्ड हो जाएगा बेटा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। 67, the mass density of a spherical galaxy varies k by r over a large distance r from its center. In that region, a small star is revolving in a circular orbit of radius r. Then the period of revolution t depends on r s. Again वैसा ही क्वेश्चन आ गया वेरिएबल डेंसिटी का, देखो बहुत बार ऐसे क्वेश्चन पूछे गए हैं बेटा, इस पार्ट को प्लीज आप अच्छे से स्ट्रॉन्ग कर लीजिए। तो वेरिएबल मास डेंसिटी है, है ना, तो आप ये कह सकते हो कि आ, जैसे मैंने x, x रेडियस का और dx थिकनेस का एक शेल अज्यूम कर लिया, कर लिया। इस शेल के कारण r डिस्टेंस पर, यहां पर r डिस्टेंस पर फील्ड कितना आएगा, फील्ड की वैल्यू कैलकुलेट करें कितनी आएगी, फील्ड आएगा dE is equal to G dm, dm rho into dV, rho की वैल्यू अपने पास कितनी है k by r into dV की वैल्यू कितनी होगी four by three, sorry four pi r square into d r, okay, four pi r square into d r, ये आ गया dV। तो g इंटू में d m, rho into d v, rho की वैल्यू k बाई are और dv की value four pi r square d r, ये आ गया। किसकी वैल्यू है ये, ये ई की वैल्यू है, आ, मास की वैल्यू है। यहाँ पर डिवाइड में मुझे डिस्टेंस भी रखनी है बेटा, तो अच्छा capital R radius, sorry capital R पे फाइंड करते हैं। तो एक काम करते हैं, इसको मैं स्मॉल आर मान लेता हूं, ये डी आर हो जाएगा। ध्यान से देना, ये स्मॉल आर ले लिया तो स्मॉल आर रेडियस का जो मैंने शेल बनाया है इसकी थिकनेस डी आर होगी, उसके अकॉर्डिंग मास भी आ गया। और ये जो स्मॉल आर लिखा है इसको कैपिटल आर लिख देते हैं, क्योंकि कैपिटल आर डिस्टेंस पे हमसे पूछा है कि जो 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 प्लेनेट है या जो स्मॉल स्टार है जो रिवॉल्व कर रहा है इस गैलेक्सी के अंदर, है ना, उसकी रेडियस कितनी है, तो उसकी ऑर्बिटल रेडियस कितनी, कैपिटल आर है। तो पूरे में मास डिस्ट्रीब्यूट है बेटा, ठीक है। तो यहां पे डिवाइड में कितना आ जाएगा, कैपिटल आर स्क्वायर आ जाएगा, जी डी एम आ गया ये अपॉन में कैपिटल आर स्क्वायर। तो ये इस शेल का फील्ड है, यहां पर फील्ड, ग्रेविटेशनल फील्ड। ऐसे बहुत सारे शेल बनेंगे यहां पर, सभी शेल का जो फील्ड आएगा इस पोजीशन पर, इस पॉइंट पर, इसी तरफ आएगा। तो सारे जो फील्ड हैं वो ऐड हो जाएंगे सबके, ऐड मतलब बोले तो इंटीग्रेशन। तो हमें इसको इंटीग्रेट करना पड़ेगा, कहां से कहां तक, जीरो टू कैपिटल आर तक। तो जीरो टू कैपिटल आर तक आप इसको इंटीग्रेट कर दो। यहां पे डी का ई आ जाएगा बेटा, तो ई बराबर कितना है देखो, बाकी सारा देखो क्योंकि प्रोपोर्शनलिटी के अकॉर्डिंग हमसे पूछा है तो बाकी सारा कांस्टेंट हो जाएगा, जी के फोर पाई सब कांस्टेंट, आर स्क्वायर भी कांस्टेंट है, तो वन अपॉन आर स्क्वायर तो बाहर ले आओ, बाकी ये वाला जो पार्ट है ना इसको कुछ कांस्टेंट मान लो के डैश। आर से आर ये कैंसिल आउट हो गया, एक आर बचेगा सिंगल, सिंगल आर का डिफरेंशिएशन कितना आएगा, R square by two, upper limit capital R है बेटा, तो capital R square by two आ गया देखो, है ना, capital R square by two. ये वाला आर स्क्वायर इससे आर स्क्वायर कट गया, इसका मतलब ई जो है वो कांस्टेंट आ गया। और अगर ई कांस्टेंट है यहां पर तो जो फोर्स लगेगा वो भी कांस्टेंट होगा, और फोर्स की वैल्यू कितनी आएगी, m इंटू ई। फोर्स कितना आएगा बेटा, m इंटू ई। तो यहां से आप फोर्स को लिख सकते हो, फोर्स को लिखते हैं चलो, तो फोर्स की वैल्यू देखो कितनी आएगी, F is equal to M into E, M into E, और ये ई जो है वो कांस्टेंट आया है, वो आर पे डिपेंड नहीं कर रहा, बराबर M into A C, V square by R, है ना, V square by R, centripetal force, right बेटा, एम ई के बराबर होगा। तो यहां से क्लियरली नजर आ रहा है जो वी स्क्वायर है वो आर के प्रोपोर्शनल है, मतलब V proportional to root R. और हमसे टाइम पीरियड के बारे में पूछा है बेटा, तो टी बराबर क्या आएगा, टी बराबर आएगा two pi R by V, two pi R and by V, speed V है बेटा, और वी की वैल्यू यहां पर रूट आर के प्रोपोर्शनल we, तो टी प्रोपोर्शनल टू, देखो ये ऊपर तो आर है और वी रूट आर के प्रोपोर्शनल है, रूट आर से रूट आर कट गया तो केवल रूट आर ऊपर बचेगा, तो T proportional to root R बेटा, T proportional to root R हमारे पास आ चुका है। तो स्क्वायरिंग करेंगे तो T square proportional to R, तो कौन सा ऑप्शन इसके अंदर करेक्ट हो जाएगा बेटा, थर्ड ऑप्शन इसके अंदर करेक्ट हो जाएगा 67 के अंदर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें।
A charged particle mass m and charge q moves along x-axis with velocity v naught. When it passes through the origin, it enters in a region having uniform electric field E vector equals to minus E j cap, which extends up to x equals to d. Equation of path of the electron in the region x greater than d. तो जब particle x greater than d से जब बाहर जाएगा तब बताना हमें इसकी पाथ की इक्वेशन क्या है। तो ऑब्वियसली बाहर जाएगा, जब इस रीजन से बाहर चला जाएगा तो g तो यहाँ पे है नहीं, g कहीं इंक्लूड नहीं कर रखा, इसका मतलब ग्रेविटी इंक्लूड करनी नहीं हमें। तो पार्टिकल डेफिनेटली फिर स्ट्रेट लाइन में जाएगा, क्योंकि इस रीजन से बाहर निकलने के बाद कोई फोर्स नहीं लगेगा, तो पार्टिकल स्ट्रेट लाइन में ही मूव करेगा बेटा। तो यहां से अगर अपन देखें तो कुछ ऐसा कुछ डायग्राम है, इसको मैं ड्रॉ कर लूं। एक्स एक्सिस और ई बेटा ये डाउनवर्ड है, ये वाई एक्सिस है, ये ओरिजिन है, और पार्टिकल को इनिशियल वेलोसिटी हमने यहाँ पर we not they रखी है, और सेपरेशन जो है बेटा ये डी के इक्वल है, करेक्ट। तो चलिए देखो, मास इसका m है, I think mass m है, वेलोसिटी v है, चार्ज q है, सेपरेशन d है, डिस्टेंस x है। ओके चलिए, तो ड्यू टू इलेक्ट्रिक फील्ड इस पे फोर्स डाउनवर्ड लगेगा, तो यहां से यहां तक तो कंफर्म है इसका पाथ पैराबोलिक होगा, ठीक है। क्यू ई फोर्स लग रहा है नीचे की तरफ, वेलोसिटी इस तरफ, जैसे हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल मोशन होता है वैसे ही कुछ फीलिंग आ रही है यहाँ पर। और जब पार्टिकल यहां से बाहर निकलेगा तो पार्टिकल का फिर पाथ कैसा होगा, स्ट्रेट लाइन होगा बेटा, कुछ इस टाइप से। तो अगर मुझे इस पाथ की इक्वेशन फाइंड आउट करनी तो मुझे कोऑर्डिनेट्स फाइंड करने पड़ेंगे। पहली बात तो एक्स कोऑर्डिनेट आपको डी दे रखा है, वाई कोऑर्डिनेट पता लगाना है। देखो एक्स कोऑर्डिनेट इस पॉइंट का, इस पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट कितना है, डी है ना, और वाई कोऑर्डिनेट कितना है, वाई कोऑर्डिनेट ये वाली डेप्थ है, ये वाली, ये मान लीजिए एच है, तो क्या एच नहीं फाइंड कर सकते? डेफिनेटली कर सकते हैं। तो इस डायरेक्शन में फोर्स कितना लगेगा, क्यू ई, एक्सेलरेशन कितना आएगा, क्यू ई बाई एम, किस डायरेक्शन में, इस तरफ, वाई डायरेक्शन में, नीचे की तरफ। तो वाई डायरेक्शन में जो डिस्प्लेसमेंट आएगा S Y equals to U Y T plus half A Y T square. U Y बेटा इस पार्टिकल के पास इनिशियल जो वेलोसिटी दी है वो we not दिया आपने एक्स डायरेक्शन में, एक्स डायरेक्शन में, राइट। वाई डायरेक्शन में वेलोसिटी कितनी है, जीरो है। So U Y is zero plus half A Y, A Y is Q E by M, right, into में टी स्क्वायर, ठीक, इंटू में टी स्क्वायर। अब टी कितना लगेगा, एक्स डायरेक्शन में देखो तो कोई एक्सेलरेशन प्रेजेंट नहीं है, क्योंकि फोर्स केवल इस तरफ लग रहा है, इस तरफ एक्सेलरेशन जीरो बेटा, एक्सेलरेशन जीरो तो वेलोसिटी कांस्टेंट, और इस तरफ कितना डिस्प्लेस हुआ है, डी डिस्प्लेस हुआ है, तो एस एक्स जो है वो डी के इक्वल है, S X equal to D. तो D is equal to V X कितना है, we not है, इंटू में टी। तो टी की वैल्यू यहां रख देंगे आप, तो हमारे पास एस वाई जो है वो आ जाएगा Q E by two M into T square and T equals to V naught, D by V naught बेटा, तो D square, D square by V naught square, ये वैल्यू आ जाएगी टी की। तो ये यहां से एस वाई आ चुका है, मतलब ये वाला डिस्प्लेसमेंट आ चुका है, लेकिन नेगेटिव वाई कोऑर्डिनेट है ना, तो इसको आप लिखोगे नेगेटिव में माइनस का Q E D square by two M V naught square, है ना। तो ये कोऑर्डिनेट आ गया बेटा। उसके अलावा हमें टेन थीटा भी देखना पड़ेगा, स्लोप भी देखना पड़ेगा। इसका पाथ कुछ ऐसा आएगा बेटा, स्लोप अगर आप बात करें तो स्लोप इसका डेफिनेटली नेगेटिव आएगा, नेगेटिव आएगा। उसके अलावा अगर आपसे स्लोप पूछे तो ये वाला एंगल आप निकाल लीजिए और उसको टेन थीटा को नेगेटिव से मल्टीप्लाई कर दोगे, आपके पास स्लोप की वैल्यू नेगेटिव में आ जाएगी। ये जो एंगल है, ये एंगल अगर थीटा है यहाँ पर तो टेन थीटा की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है यहाँ पर, और टेन थीटा को नेगेटिव से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपके पास स्लोप आ जाएगा। तो यहाँ से टेन थीटा कैसे कैलकुलेट करें अपन, तो टेन थीटा कैलकुलेट करने के लिए आपको एक तो इस तरफ वाली वेलोसिटी चाहिए, तो ये तो आ गया V naught, horizontally velocity same रहेगी, और एक वेलोसिटी भी डाउनवर्ड आएगी। इस वेलोसिटी की वैल्यू कितनी आएगी, इस वेलोसिटी की टाइम तो हमारे पास आ चुका है, तो velocity v y equals to u y plus a y t and u y equals to zero, क्योंकि वर्टिकली देखा जाए तो इनिशियल वेलोसिटी जीरो है, राइट। तो वी वाई जो है हमारे पास आ गया यू वाई जो कि जीरो है plus a y, a y की बात करें that is q E by m into t, and t कितना है बेटा, टी की वैल्यू है d by v naught, d by v naught, right. तो यहां से आपके पास वी वाई की वैल्यू आ चुकी है, ये वेक्टर आ चुका है वी वाई। We x आपके पास कितना है, we x है we not, तो we x आपके पास है, वी वाई आपके पास है, तो टेन थीटा यहां से कितना आएगा, ये वाला टेन थीटा, समझ रहे हो, ये टेन थीटा की value that is this vector by this vector, मतलब this length by this length. ये वाला लेंथ कितनी है, क्यू ई डी अपॉन में एम we not, और बाय ये वाले लेंथ ये है we not, तो डिवाइड कर दोगे तो कितना आ गया, क्यू ई डी अपॉन में एम we not square. ये टेन थीटा आ चुका है, लेकिन स्लोप इसका नेगेटिव है, माइनस में है, राइट, स्लोप इसका नेगेटिव बेटा। तो आपके पास दो पॉइंट्स आ चुके हैं, एक्स कोऑर्डिनेट आ चुका है, वाई कोऑर्डिनेट आपके पास आ चुका है, और स्लोप भी इवन आ चुका है। तो दो, जब ये दोनों चीजें आपके पास है, पॉइंट आपके पास है और स्लोप आपके पास है, तो आप इक्वेशन लगा सकते हो y minus y one equals to m bracket x minus x one. क्या इसको शॉर्ट अप्रोच से किया जा सकता है? चलिए देखते हैं एक बार, कुछ हिंट मिल रहा है तो अपन को। इसको मैं थोड़ा शिफ्ट कर देता हूं बेटा, इसको शिफ्ट कर दिया। चलो देखते हैं कहां कुछ अपन को कोई इंफॉर्मेशन मिल रही है। स्ट्रेट लाइन आना चाहिए, क्या चारों इक्वेशन में स्ट्रेट लाइन है? डेफिनेटली स्ट्रेट लाइन है। अगर मैं x बराबर जीरो कर दूं, x बराबर, सॉरी x बराबर जीरो नहीं, x बराबर d, जब d point है यहां पे है ना, x बराबर d कर दूं तो y coordinate exactly h के बराबर आएगा, जो कि हम निकाल चुके हैं। X बराबर अगर मैं d कर दूं यहां पर, तो d करने से y coordinate कितना आया देखो, q E D square by two m v naught square है, वो भी नेगेटिव का, वो भी नेगेटिव का, तो नेगेटिव का आना चाहिए। तो Q E D square आ, नहीं, फर्स्ट ऑप्शन मैच नहीं कर रहा है, पॉजिटिव में दे रहा है वैल्यू। सेकंड ऑप्शन में अगर मैं, आ, x की वैल्यू d के इक्वल कर दूं एग्जैक्टली तो y की वैल्यू नेगेटिव आना चाहिए, लेकिन ये जीरो आ रहा है तो ये इनकरेक्ट हो गया। थर्ड की बात करें, x की वैल्यू ये नेगेटिव नहीं आएगा तो ये भी इनकरेक्ट हो गया। फोर्थ में अगर x की वैल्यू d रख दूं मैं तो d by two minus d मतलब माइनस का d by two आ जाएगा, और माइनस का d by two आने पर कितनी वैल्यू आ जाएगी देखो, q E d square minus आ जाएगा two m v naught square आ रहा है। क्या ये मैच कर रहा है? यस, एग्जैक्टली मैच कर रहा है, देखो इससे कर रहा है ना, इसका मतलब फोर्थ ऑप्शन इसमें करेक्ट हो गया। तो पूरा कंप्लीट सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, कंप्लीट का मैंने आपको बता दिया तरीका किस तरीके से आप कर सकते हो, लेकिन आपके सामने ऑप्शन है बेटा, उन ऑप्शन से ही आप उसको सॉल्व कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलें। देखिए बेटा क्वेश्चन क्या है, A solid sphere of radius r carries a charge q plus small q distributed uniformly over its volume. A very small point like piece of it of mass small m gets detached from the bottom of the sphere and falls down vertically under gravity. Okay, this piece carries charge small q. If it acquires a speed v when it has fallen through a vertical height y, see figure, then assume the remaining portion to be spherical. तो y distance जब गिर जाएगा तो उस समय स्पीड आपसे पूछिए, स्पीड का रिलेशन आपसे पूछे बेटा, बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है ये, ठीक है। अब देखो जरा, ये स्फीयर है यहाँ पर, ठीक है, और इस स्फीयर से कुछ यहां पर, राइट, ये रेफरेंस लेवल, और चलिए इसको ये आपको आर दे रखा है यहाँ पर, ठीक है, ओके। तो इस गोले पे कितना चार्ज है, क्यू है, और यहां पे स्मॉल क्यू चार्ज जो था इसके साथ अटैच था यहां पर, ऐसा कुछ दे रखा है। ये रेडियस कैपिटल आर है, यहां से आपने रिलीज किया तो ये नीचे जाएगा, और जब ये y distance नीचे मूव कर गया तब इसकी स्पीड बतानी है, मतलब v का स्क्वायर बताना, और ये डिस्टेंस कितनी है, y के इक्वल है, करेक्ट। अब इसे हमें सॉल्व करना है बेटा। चलिए देखो, इस स्फीयर पर चार्ज यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट है कैपिटल क्यू। जब ये चार्ज यहां से रिलीज हुआ तो इस चार्ज की, इस क्यू के कारण जो एनर्जी है वो कितनी है, K Q small q by R. Kinetic energy कितनी है, जीरो। पोटेंशियल एनर्जी यहां पर ग्रेविटी, ड्यू टू ग्रेविटी मैं जीरो अज्यूम कर लेता हूं, तो सब कुछ जीरो, बस इलेक्ट्रिक एनर्जी आएगी। बाद में जब ये चार्ज पार्टिकल यहां पहुंचेगा तो यहां पर इसकी इलेक्ट्रिक एनर्जी कितनी है, K Q small q by R plus Y. Centre से डिस्टेंस क्या हो जाएगी, आर प्लस वाई हो जाएगी ना।
और काइनेटिक एनर्जी भी आएगी इवन, और ग्रेविटेशनल एनर्जी भी होगी, क्योंकि यहाँ पे अगर जीरो अज्यूम कर रहा हूं तो नीचे आ जाएगी माइनस का M G Y, minus M G Y, और प्लस में kinetic energy half M V square बेटा। अब इस वाले इन दोनों पार्ट को आप इस तरफ ले आओ, तो इन दोनों में तो K Q small Q K Q small Q common आ जाएगा, ब्रैकेट में one upon R minus one upon R plus Y आ गया, ठीक है। तो एलसीएम आ जाएगा आर आर प्लस वाई, और ऊपर आ जाएगा R plus Y minus R, तो आर से आर कट जाएगा, केवल वाई बचेगा, ठीक है। और ये एम जी वाई भी इधर आ जाएगा, तो प्लस का एम जी वाई आ गया, is equal to half M V square बेटा, ठीक है। हमें we square की वैल्यू कैलकुलेट करनी थी, तो एम यहां से कट कर दो, यहां से कट कर दो, और एम को यहां पे डिवाइड कर दो, ठीक है। और वाई चाहो तो वाई को कट कर दो यहां से, और वाई को बाहर ले आओ ब्रैकेट से, ठीक है, वाई बाहर आ गया। और टू भी चाहो तो टू को भी आप एडजस्ट कर सकते हो, टू को भी यहां से कट कर दो, टू भी यहां आ गया, ठीक है। We square की वैल्यू आ चुकी है। चलिए देखते हैं कौन सा ऑप्शन इसके अंदर मैच कर रहा है बेटा। तो इसमें हम्म, क्या फर्स्ट ऑप्शन मैच कर रहा है? इसमें जी आना चाहिए साइड में, टू भी आएगा उस तरफ, टू भी आना चाहिए, टू भी आना चाहिए, टू किस में आ रहा है? टू आ रहा है थर्ड में आ रहा है टू, है ना। लेकिन आर प्लस वाई क्यूब आ रहा है ना, ये नहीं होगा। हाँ फोर्थ में देखो, फोर्थ में मामला कहीं ना कहीं सेटल हो रहा है, फोर्थ में कहीं ना कहीं मामला सेटल हो रहा है। टू वाई आ रहा है, आप गौर से देखो, और के क्यू स्मॉल क्यू भी आ रहा है, के मतलब one upon four pi epsilon naught आ रहा है बेटा। उसके अलावा मास भी आ रहा है, आर आर प्लस वाई आ रहा है, ठीक है, और जी भी आ रहा है। तो फोर्थ ऑप्शन इसमें पूरी पूरी तरह से मैच कर रहा है बेटा, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? फोर्थ हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी पे चलते हैं। सेवेंटी देखिए बेटा, the value of the acceleration due to gravity is g one at a height h equals to r by two, r is the radius of earth, from the surface of earth it is again equals to g1 at a depth d below the surface of earth, the ratio of d by r equals to। तो ये कह रहा है h बराबर r by two पर और डेप्थ d पर ग्रेविटी की वैल्यू सेम है बेटा, है ना, सेम मिलता है हमें। तो हमसे ये पूछा है कि d by are की वैल्यू किसके इक्वल होगी। तो r by two height पर g की वैल्यू कितनी होती है बेटा? G upon में one plus h by r का होल स्क्वायर, यही फॉर्मूला लगाते हो, और h की वैल्यू r by two है तो r by two by r मतलब वन बाई टू हो गया।
whole power two, ठीक है। ये जी की वैल्यू आ गई। और डी डेप्थ पर जी की वैल्यू कितनी है? जी ब्रैकेट में one minus D by R, और हमसे यहां पर डी बाई are की वैल्यू पूछी है, सिंपल। जी से जी बेटा ये कैंसिल आउट हो गया, बस कुछ भी नहीं है, सिंपल फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है। ये आ जाएगा three by two, three by two का होल स्क्वायर कितना आएगा, थ्री बाई टू का whole square nine by four, four by nine आ जाएगा ऊपर, four by nine equals to one minus D by R, then D by R इस तरफ ले जाइए बराबर one minus four by nine, तो डी बाई आर की वैल्यू कितनी आ गई फाइव बाई नाइन, तो थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ये सिंपल फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं बेटा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बेटा, The angular velocity of Earth's spin is increased such that the bodies at the equator start floating. The duration of the day would be approximately. तो हमें दिन का समय बताना है कि कितने मिनट या कितने घंटे का हो जाएगा अगर हाई स्पीड से अर्थ जो स्पिन करने लगे। तो हमें मालूम है इक्वेटर पर अगर हम ग्रेविटी के, मतलब अर्थ के रोटेशन को इंक्लूड करें, स्पिनिंग को इंक्लूड करें, तो इफेक्टिव जो ग्रेविटी है बेटा उसका फॉर्मूला आता है G due to rotation equals to G minus omega square R equator पर, ठीक है। वैसे exact formula omega square R cos square lambda होता है, लैम्डा एंगल ऑफ लैटिट्यूड होता है, लेकिन इक्वेटर पर लैम्डा की वैल्यू जीरो होती है, तो फॉर्मूला ये बन जाएगा। अब अगर सारी जो चीजें हैं वो फ्लोट करने लग गई या उड़ने लग गई, ठीक है, तो इसका मतलब जी आर जी इफेक्टिव जो जीरो हो जाएगा, और अगर ये जीरो हो गया तो इसका मतलब ओमेगा स्क्वायर are जो है वो जी के बराबर हो गया। तो ओमेगा की वैल्यू किसके बराबर आई बेटा, जी बाय are का अंडर रूट। और यहां से इसकी वैल्यू अगर कैलकुलेट की जाए तो जी की वैल्यू कितनी बेटा, टेन है, और आर जो है radius six four hundred into ten to the power three, right, मतलब टेन टू the power five. ये इससे कट जाएगा टेन टू the power four, इसका अंडर रूट करोगे तो वन अपॉन ये एट आ गया बेटा, और ये टेन टू the power to. ये ओमेगा आ चुका है रेडियन पर सेकंड में। जब आपके पास ओमेगा है तो आप टाइम पीरियड निकाल सकते हो, T equals to two pi by omega, और ओमेगा की वैल्यू कितनी है बेटा, एट इंटू में टेन टू the power to, नहीं डिवाइड में है ये तो ये ऊपर आ जाएगा, तो वन अपॉन में है ना, तो एट इंटू में ten to the power two, second के अंदर ये आंसर आ गया। देखो अगर आपको मिनट में चाहिए तो आप क्या करोगे, सिक्सटी से डिवाइड कर दो, क्योंकि ऑप्शन मिनट मिनट दे रखा है यहाँ पर, तो सिक्सटी कर दूंगा तो आंसर मिनट में आना चाहिए। फिर इसको आपको सॉल्व करना पड़ेगा बेटा थोड़ा, तो यहां से ये इसको कट कर दो थ्री, और ये आ जाएगा eight pi by eight pi by three, और ये टेन है तो ये टेन से आप इसको मल्टीप्लाई कर सकते हो, है ना। तो eight pi into ten by three, three ये ऑलमोस्ट थ्री से के थ्री से कट जाएगा, क्योंकि पाई की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर होती है, तो ये वन से ग्रेटर आएगा हल्का सा, और ये एट इंटू टेन एटी होता है तो एट्टी से वैल्यू हल्की सी ज्यादा आएगी। अब देख लो कितना आंसर आएगा, तो एट्टी फोर मिनट्स इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा बेटा, ठीक है। ये था क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन। नेक्स्ट चलते हैं बेटा।
क्वेश्चन नंबर 72 देखिए क्या कह रहा है। An oil drop of radius 2 mm with density, oil drop दे रखी है, उसकी रेडियस गिवन है, उसकी density given, is held stationary under a constant electric field in the Millikan oil drop experiment. What is the number of excess electrons that the oil drop will possess? बेटा तो ऑयल ड्रॉप जो है उस ऑयल ड्रॉप की रेडियस आपको गिवन है, उसकी आपको डेंसिटी गिवन है, करेक्ट बेटा, तो उसका मास भी होगा, तो उस पर mg लगेगा डाउनवर्ड, और ड्यू टू इलेक्ट्रिक फील्ड उसको हमने मेंटेन कर रखा है, उसको इक्विलिब्रियम में रखा हुआ है, वो कहीं नहीं जा रहा। इसका मतलब इसमें मान लीजिए चार्ज क्यू है और इलेक्ट्रिक फील्ड अगर ऊपर की तरफ है तभी तो वो बैलेंस होगा, mg को कैंसिल आउट करेगा बेटा, तो इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण फोर्स लग गया क्यू ई ऊपर की तरफ, तो ये भी बैलेंस्ड है, इसका मतलब Q E is equal to M G आ गया, है ना। तो यहां से क्यू की वैल्यू कितनी आई, एम जी बाय ई। अब एम जो ये स्फीयर है, गोला है, तो इसकी, अ, मास कितना आएगा, रो मतलब डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, वॉल्यूम आ जाएगा four by three pi R cube into G, ठीक है, बाई ई। ये वैल्यू आपको यहां पे रखनी पड़ेगी। डेंसिटी आपको 3 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब गिवन है बेटा, रेडियस आपको 2 एम एम गिवन है, ठीक है। जी की वैल्यू आप 10 एज्यूम कर सकते हो, ऑलमोस्ट 10 एज्यूम कर लेंगे। ई की वैल्यू आपको दे रखी है three point five five ten to power minus five. ये सारी वैल्यू अगर आप रखोगे तो आपके पास क्यू की वैल्यू आ जाएगी, राइट। और हमसे ये पूछा है कि एक्सेस इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, है ना, या हो सकता है कि, अ, लैक ऑफ इलेक्ट्रॉन, वैसे एक्सेस इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, तो अगर ये नेगेटिव चार्ज होगा, अगर ये नेगेटिव चार्ज होगा सपोज, तो कोई दिक्कत नहीं, इलेक्ट्रिक फील्ड किधर लगा दो, नीचे लगा दो इलेक्ट्रिक फील्ड। इलेक्ट्रिक फील्ड नीचे लगाओ तो नेगेटिव चार्ज फोर्स किधर लग जाएगा, ऊपर की तरफ, उसकी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो क्यू आ गया ना आपके पास, और क्यू जब आ गया तो क्यू को लिख सकते हो एन ई, है ना, क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज, क्यू बराबर एन इंटू ई, ई है इलेक्ट्रॉन का चार्ज, ई इलेक्ट्रॉन का चार्ज आप जानते हो one point six ten to power minus nineteen है, वो इसको डिवाइड कर दोगे तो आपके पास नंबर ऑफ एक्सेस इलेक्ट्रॉन्स यहां से आ जाएंगे, ठीक है। तो ये इसका कॉन्सेप्ट है, बाकी कैलकुलेशन आपको करनी पड़ेगी। ये 3 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है, इसको केजी पर मीटर क्यूब में कन्वर्ट करना पड़ेगा। ग्राम होता है ten to the power minus three, और सेंटीमीटर की बात करें ten to the power minus two, तो ten to the power minus six आ गया, और ये ten to the power minus three है तो टेन टू the power three आ जाएगा ऊपर, मतलब 3000 केजी पर मीटर क्यूब आ जाएगा। टू एम एम को two into ten to the power minus three metre लिख सकते हो आप। इसको सॉल्व करोगे बेटा, सॉल्व करने के बाद अपने पास जो नंबर ऑफ एक्सेस इलेक्ट्रॉन्स आते हैं वो आ जाएंगे one point seven three into ten to the power ten के इक्वल बेटा, ठीक है। तो ये कैलकुलेशन आपको थोड़ी बहुत करनी पड़ेगी, उसके बिहाफ से बेटा इसको, इसका आंसर आप दे सकते हो। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं बेटा।
The time period of a satellite in a circular orbit of radius r is t. The time period of another satellite in a circular orbit of radius 9r is. काफी सिंपल है बेटा। टाइम पीरियड जो होता है सर्कुलर ऑर्बिट के लिए t square proportional to r cube होता है बेटा। तो जब आपने सैटेलाइट की रेडियस 9 टाइम्स ऑफ are कर दी, ठीक है, वैसे टी की बात करें तो टी तो अगर सिंपली टी का पूछे बेटा तो t proportional to three by two, r की पावर थ्री बाई टू होता है। तो अगर r को आपने नाइन आर के इक्वल कर दिया देन टाइम पीरियड कितना आ जाएगा, देखो t dash equals to nine r की होल पावर थ्री बाई टू, ठीक है, तो नाइन की पावर थ्री बाई टू कितना आएगा, थ्री की पावर टू की whole power three by two, power two cut जाएगा, थ्री की पावर थ्री, थ्री की पावर थ्री कितना आएगा ट्वेंटी सेवन, आर की पावर थ्री बाई टू, यही तो आया। और आर की पावर थ्री बाई टू T के प्रोपोर्शनल है, इसका मतलब जो नया जो टाइम पीरियड है या जो नाइन आर रेडियस के सर्कल के अंदर जो सैटेलाइट बेटा सर्कुलेट हो रहा है उसका जो टाइम पीरियड है वो ट्वेंटी सेवन टाइम्स ऑफ टी हो जाएगा, कैपिटल टी हो जाएगा, ठीक है। तो ये काफी सिंपल सा क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर थ्री। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें बेटा। The radius in kilometers to which the present radius of Earth are 6400 kilometer to be compressed so that the escape velocity is increased 10 times. Escape velocity बेटा बहुत सिंपल सा है, v equals to under root two G M by R। और ये कह रहा है कि escape velocity present time का कितना हो जाए, 10 गुना हो जाए, तो रेडियस कितनी हो जानी चाहिए फिर अर्थ की, न्यू रेडियस। मास तो वही है, उसको कंप्रेस कर दिया बस आपने, कंप्रेस करोगे तो रेडियस कम हो जाएगा, रेडियस कम हो जाएगा तो इसकी वेलोसिटी डेफिनेटली कम हो जाएगी, है ना, डेफिनेटली उसमें उस केस में कम हो जाएगी। तो बेटा यहां पर अगर हम बात करें तो r की वैल्यू को मुझे क्या करना चाहिए, मतलब कंप्रेस कर रहा हूं मैं इस ऑब्जेक्ट को, रेडियस को कम कर रहा हूं, मास सेम है, तो इसके वेलोसिटी पहले का कितना हो जाए, टेन टाइम्स हो जाए, टू मास सेम है लेकिन रेडियस क्या होगी, आर डैश। अब ये वाली वैल्यू यहां से कंपेयर करके रख दो, खेल खत्म। Ten two G M by R is equal to under root two G M by R dash, ये इससे कट गया बेटा टू जी एम, स्क्वायरिंग कर दोगे तो ऊपर hundred by R equals to one by R dash आ गया, तो आर डैश की वैल्यू कितनी आ गई, आर डैश आ गया R by hundred, R by hundred. तो न्यू जो रेडियस अर्थ की वो आर बाई हंड्रेड हो जानी चाहिए, और आर कितना है सिक्सटी फोर हंड्रेड किलोमीटर है, तो नई रेडियस कितनी होगी सिक्सटी फोर किलोमीटर। केवल चौसठ किलोमीटर की रेडियस का अगर गोला बन जाए अर्थ तो उस केस में इसके वेलोसिटी टेन टाइम्स हो जाएगी, ठीक है। तो टेन टाइम्स कब होगा, जब आर कितना आ जाएगा सिक्सटी फोर किलोमीटर, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा सिक्सटी फोर किलोमीटर बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The maximum and minimum distances of a comet from the sun are, distance आपको गिवन है, if the speed of the comet at the nearest point is this, the speed at the farthest point is, ठीक है। तो ये आपको पता ही है, इलिप्टिकल ऑर्बिट के अंदर बात करें बेटा, है ना, इलिप्टिकल ऑर्बिट की बात करें अपन, तो एंगुलर मोमेंटम पार्टिकल का या सैटेलाइट का या प्लेनेट का हमेशा कंजर्व रहता है, है ना, ये हम जानते हैं इस चीज को। ओके, तो यहां पर ये सन है, तो ये नियरेस्ट ये वाली डिस्टेंस है, ये आर वन है, ये फारदेस्ट डिस्टेंस है are to. तो जब प्लेनेट या कॉमेट या सैटेलाइट जो भी है वो यहां पर है तो इसकी स्पीड है मान लीजिए we to, और जब पास में आया तो स्पीड है we one. तो एंगुलर मोमेंटम इस कॉमेट का या इस प्लेनेट का क्या रहेगा, सेम रहेगा। तो यहां पर अगर एंगुलर मोमेंटम देखा जाए विद रेस्पेक्ट टू सन कितना आएगा, एम we two into में are to, और वहां पर क्या आएगा, एम we one into में आर वन, परपेंडिकुलर है ना आर वन, ठीक है, ये, अ, एम ही है, ठीक है, एम से एम कट गया। तो we to are to बराबर we one are one, तो we to कितना आ गया, क्योंकि हमें दूर वाले पॉइंट पर स्पीड पूछी है तो we to बराबर आ जाएगा we one are one upon में we to. ये लो बेटा, तो ये स्पीड आ चुकी है। अब इसकी वैल्यू हमें रखनी पड़ेगी यहाँ पर, V two equals to V one की वैल्यू कितनी है, we one देखो कितना है नियरेस्ट पॉइंट पर, आ, six into ten to the power four है ये, टेन टू दी पावर फोर, तो six into ten to the power four. R one nearest वाला पॉइंट कौन सा है बेटा, आ, एट पॉइंट, देखो one point six into ten to the power twelve तो मैक्सिमम वाला है, नियरेस्ट वाला है eight point zero into ten to the power ten, और ये नियरेस्ट वाला आ गया, फारदेस्ट वाला one point six ten to the power twelve, ठीक है, ये हमारे पास वैल्यू आ चुकी है। यहां से इसको इलेवन कर दो तो ये पॉइंट हट जाएगा, इसको कट कर दो, ये टू आ गया, और यहां से भी टेन से टेन कट जाएगा, ये केवल टेन बचेगा, ये भी कट करो, ये थ्री बचा, और ये से कट करो थ्री, तो three into ten to the power three metre per second की स्पीड आ जाएगी, three into ten to the power three metre per second, इसका आंसर आ जाएगा three into ten to the power three metre per second. Okay बेटा, चलिए नेक्स्ट चलते हैं, मतलब three kilometre per second, kilometre per second की अगर हम बात करें तो, है ना। चलिए next question, find the gravitational force of attraction between the ring and the sphere as shown in the diagram, where the plane of the ring is perpendicular to the line joining the center. If root 8r is the distance between the centers of the ring and the sphere. दोनों का मास आपको गिवन है, एक तो रिंग है और एक स्फीयर है बेटा। स्फीयर से जब बाहर स्टडी होती है ना तो स्फीयर को एज ए आप पॉइंट मास की तरह डील कर सकते हो, और आपको इनमें फोर्स पूछा है तो रिंग के कारण, तो ध्यान दो, रिंग दिख रही है आपको, इस रिंग के कारण यहां पे आप फील्ड निकाल लो और इस गोले को पॉइंट बना दो, तो रिंग के कारण रूट एट आर डिस्टेंस पर फील्ड की वैल्यू, ग्रेविटेशन फील्ड की वैल्यू कितनी आती है, E is equal to G M X upon में X square plus R square की होल पावर थ्री बाई टू। तो जी स्मॉल एम एक्स कितना बेटा, रूट एट are है, अपॉन में R square plus x square की होल पावर थ्री बाई टू, तो R square plus root eight R का मतलब eight R square, eight R square plus R square मतलब नाइन आर स्क्वायर की होल पावर थ्री बाई टू। तो आर स्क्वायर की तो whole power three by two R cube आ जाएगा, और नाइन की whole power three by two कितना आएगा, थ्री की पावर टू, टू कट जाएगा तो three into three into three twenty seven आया ना, ट्वेंटी सेवन आ जाएगा। ये ये तो आ गया फील्ड, और फील्ड को इसके मास से मल्टीप्लाई कर देंगे, गोले को एक पॉइंट मास बना सकते हो ए रूट एट आर डिस्टेंस पर, तो कैपिटल एम से इसको मल्टीप्लाई कर दो और आपके पास क्या आ गया, फोर्स आ गया। यही फोर्स पूछा आपसे, बस और कुछ भी नहीं है। तो ये चेक कर लो कौन सा ऑप्शन सही है। जी एम स्मॉल एम, ये आर से आर, ये केवल आर स्क्वायर बचेगा, तो G M small M by R square तो सब में आना ही चाहिए, ये आ ही रहा है, और रूट एट भी आना चाहिए और ट्वेंटी सेवन आना चाहिए, रूट एट आना चाहिए, ट्वेंटी सेवन आना चाहिए, तो ये फोर्थ ऑप्शन के अंदर पूरी तरह से मैच कर रहा है बेटा। ठीक है, तो सेवेंटी सिक्स बड़ा आसान सा क्वेश्चन निकला। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं बेटा। देखिए, a planet revolving in elliptical orbit has, elliptical orbit के अंदर दीर्घवृत्ताकार कक्षा में एक प्लेनेट जो चक्कर लगा रहा है, पूछा है कांस्टेंट वेलोसिटी ऑफ रिवॉल्यूशन। क्या होता है इलिप्टिकल ऑर्बिट में जब पार्टिकल चक्कर लगाता है तो उसका एंगुलर मोमेंटम कंजर्व रहेगा, लेकिन किसके रेस्पेक्ट में, जिस प्लेनेट या जिस स्टार के अबाउट वो रिवॉल्व कर रहा है, जिस पार्टिकल के अबाउट रिवॉल्व कर रहा है उसके रेस्पेक्ट में पक्का उसका एंगुलर मोमेंटम क्या रहेगा, कंजर्व रहेगा। और उसी से एक रिलेशन आता है एरियल स्पीड का, d A by d t, d A by d t equals to L by two M. तो एरियल वेलोसिटी भी क्या रहती है, कांस्टेंट रहती है बेटा। तो उसके अकॉर्डिंग हमको देखते हैं आंसर देना है। एक constant velocity of revolution elliptical orbit में नहीं होता ऐसा। Has the least velocity when it is nearest to the sun, nearest to the sun तो हाईएस्ट स्पीड होती है बेटा। Its aerial velocity is directly proportional to velocity, नहीं। Aerial velocity is inversely proportional to its velocity, नहीं। To follow it trajectory such that the aerial velocity is constant, yes. तो E जो है वो इसका पूरी तरह से बेटा करेक्ट है। अब E देख लीजिए किसके अंदर आ रहा है, फोर्थ के अंदर आ रहा है, तो फोर्थ ही इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, चलो question number 78। Find the electric field at point P on the figure on the perpendicular bisector of uniformly charged thin wire of the length L carrying a charge Q. The distance of point P from the center of the wire is A equals to root three by two L. ठीक है, आपको इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड करना बेटा इस पॉइंट पर, और A की वैल्यू जो है वो root three by two L के बराबर है। ठीक है, देखो अगर कोई वायर है जिसपे चार्ज डेंसिटी लैम्डा है या कोई लाइन चार्ज है, ठीक है बेटा, और उससे परपेंडिकुलर डिस्टेंस आर पर आपसे इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में पूछे, लैम्डा चार्ज डेंसिटी है, तो इस पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड की जो वैल्यू आती है that is K lambda by R into two sine of theta. ये थीटा कौन सा एंगल होता है बेटा, ये वाला एंगल होता है, देखो ये भी थीटा इधर से, इधर से भी थीटा। अगर थीटा 90 हो जाए तो ये वायर जो है वो इनफाइनाइट लेंथ का हो जाएगा, तो उस केस में साइन 91 हो जाएगा और वैल्यू कितनी आ जाएगी, टू के लैम्डा बाय are. तो यहाँ पर ये लिमिटेड लेंथ का वायर आपको गिवन है, तो आपको थीटा निकालना पड़ेगा सबसे पहले।
थीटा देखो ये पूरी कंप्लीट लेंथ एल है तो ये वाली लेंथ एल बाई टू हो गई, और ये जो ए है ये root three L by two है। तो यहाँ से अगर टेन थीटा देखें तो tan theta perpendicular by base L by two अपन में root three L by two मतलब वन बाई रूट थ्री आ जाएगा। और वन बाई रूट थ्री कब होता है, जब थीटा इक्वल्स टू थर्टी degree होता है। तो थीटा की वैल्यू थर्टी डिग्री आ चुकी है। इसका मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड की जो वैल्यू आएगी बेटा that is two K lambda, right. चलो अभी लिख देते हैं बाय are, और साइन थीटा की वैल्यू साइन थर्टी मतलब वन बाई टू, टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा, मतलब के लैम्डा बाय are के बराबर आ गया। के की value one upon four pi epsilon naught, ठीक है, के की वैल्यू आ गई। लैम्डा बेटा क्यू बाय एल होगा, लेंथ, लेंथ कितना है इस पूरे रॉड का, एल है ना, तो क्यू बाय एल आ गया लैम्डा की वैल्यू। और आर की बात करें तो आर है ये वाली डिस्टेंस बेटा, ए के इक्वल है आर, तो ए जो है वो root three L by two है, तो root three L by two, two पर रख दो। अब इसको सॉल्व करना है थोड़ा सा, टू से टू कैंसिल आउट हो गया, तो two pi epsilon naught root three L square, तो टू रूट थ्री डिवाइड के अंदर आ रहा है, एल स्क्वायर भी आ रहा है, तो ये हमारे पास ऑप्शन मिल रहा है बेटा, ऑप्शन नंबर थर्ड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 79 पे बेटा, क्वेश्चन नंबर 79 पे आइए। देखिए क्या गिवन है, the initial velocity v1 required to project a body vertically upward from the surface of earth to just reach a height of 10r। तो अर्थ सरफेस से रेडियस r है अर्थ की, है ना, और अर्थ सरफेस से 10r height तक अगर आपको किसी पार्टिकल को जस्ट प्रोजेक्ट करना है तो आपको वेलोसिटी कितनी देनी है पार्टिकल को, v1 देनी है बेटा, v1, ठीक है। 10r तक पहुंचने का मतलब यहां पर वेलोसिटी पार्टिकल की कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, राइट। इसको अगर हम मैकेनिकल एनर्जी कंजर्वेशन से डील करें तो यहां पर काइनेटिक एनर्जी आपने इस ऑब्जेक्ट को half M V one square दी है, right. Potential energy minus G M small M by R के इक्वल है अर्थ सरफेस पर। जब एच हाइट पे पहुंच जाएगा तो काइनेटिक एनर्जी जीरो हो जाएगी और potential energy minus G M small M by ten R plus R मतलब इलेवन आर, राइट, ये इलेवन आर आ जाएगा। यहां से आपके पास रिलेशन आ गया, देखो half M V one square is equal to G M small M by R minus G M small M by eleven R, तो one minus one by eleven आ जाएगा ten by eleven, so ten G M capital M by capital R, तो स्मॉल एम से स्मॉल एम कैंसिल आउट हो जाएगा। तो एक रिलेशन we one का हमारे पास आ चुका है। नेक्स्ट क्या पूछा है, टेन आर हाइट है, ठीक है, may be described in the terms of escape velocity V such that, अच्छा वी की टर्म्स में अगर आपसे पूछे तो वी हम जानते हैं बेटा, escape velocity V equals to under root two G M by R के इक्वल होता है एस्केप वेलोसिटी, राइट बेटा। तो यहां से इसको एस्केप वेलोसिटी में कन्वर्ट किया जा सकता है। हमें जी एम की वैल्यू, राइट, जी एम की वैल्यू हमें यहाँ पे नहीं रखनी है, इसको रिमूव करना है यहाँ पर, राइट। और y यहाँ पर कितना गिवन है, y y y, चलिए देखें एक बार। तो जी एम की वैल्यू को या जी एम बाय are की वैल्यू को देखो, जी एम बाय are आ रहा है ना यहाँ से, जी एम बाय are की वैल्यू कितनी आ जाएगी, we square by two आ जाएगा, ये यहाँ रख दूंगा मैं, तो V one square by two is equal to ten into में जी एम बाय are की वैल्यू कितनी आ गई बेटा, V E square by two, two से टू कैंसिल आउट हो गया। Then we one की वैल्यू कितनी आ गई बेटा, under root ten into V E, V one equals to under root ten into V E. तो ये एक्स बाय वाई है एक्चुअल में, ये पूरी जो क्वांटिटी ना इसकी वैल्यू आपसे पूछी है, अंदर वाली क्वांटिटी, सॉरी अंदर वाली क्वांटिटी की वैल्यू कितनी आ जाएगी बेटा, केवल टेन आ जाएगी, अंडर रूट के अंदर टेन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए बेटा। A solid sphere of radius r gravitationally attracts a particle placed at 3r from its center with force F1, ठीक है। Now a spherical cavity of radius r by 2 is made in the sphere and the force be, uh, becomes F2. The value of F1 by F2 is. Okay, तो हमें फोर्स का रेशियो यहाँ पे फाइंड करना है बेटा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर ये सॉलिड स्फीयर जो कि कंप्लीट स्फीयर है उसके कारण पॉइंट ए पर अगर हमें फोर्स की वैल्यू पूछे तो फोर्स कितना आएगा, तो बेटा कंप्लीट स्फीयर के कारण सेंटर से थ्री आर डिस्टेंस पर फील्ड की वैल्यू कितनी आएगी, सेंटर से थ्री आर डिस्टेंस पर G M, G capital M sphere का मास अपॉन सेंटर से डिस्टेंस कितनी है थ्री are, तो नाइन आर स्क्वायर, ये फील्ड आ गया। और फील्ड को स्मॉल एम से मल्टीप्लाई कर दोगे तो फोर्स आ जाएगा, और ये फोर्स हमें एफ वन गिवन है यहाँ पर, ठीक है, ओके। अब इसमें आर बाई टू की आपने कैविटी बना दी, आर बाई टू कैविटी बनाने का मतलब ये हो गया जो मास इस कैविटी वाले स्फीयर का होगा that is M by eight होगा। अगर मैं कंप्लीट मास अगर कैपिटल एम कंसीडर करूं, इस कैविटी वाले स्फीयर का मास एम बाई एट हो जाएगा, क्योंकि सेम क्वेश्चन हमने पहले भी किया था, तो एम बाई एट इसका मास हो गया, राइट। अब सुपरपोजिशन प्रिंसिपल की हेल्प से आप ए पॉइंट पर फील्ड की वैल्यू फाइंड कर सकते हो। जैसे कंप्लीट स्फीयर के कारण तो इतना आया था, कैविटी वाले स्फीयर की बात करूं उसका भी यहाँ पे फील्ड आएगा जो कि हमें सब्ट्रैक्ट करना है मेन स्फीयर वाले फील्ड से। तो F2 जो है वो कितना आएगा, देखो एक तो कंप्लीट स्फीयर के कारण फील्ड यही आएगा G M small M by nine R square, और इसमें से माइनस करना है इस कैविटी वाले स्फीयर का फील्ड। तो ये देखो डिस्टेंस ये टू are है और ये आर बाई टू, तो two R plus R by two कितना आ जाएगा, फाइव आर बाई टू हो जाएगा सेंटर से डिस्टेंस, राइट। तो इस स्फीयर जो कैविटी वाला स्फीयर है इसके कारण फील्ड कितना आएगा, उसको सब्ट्रैक्ट करना है, तो माइनस जी एम, ये अच्छा मैंने फोर्स लिख दिया, स्मॉल एम से मल्टीप्लाई कर दिया मैंने, तो G M small M by distance कितनी आएगी, अच्छा मास आ जाएगा एम बाई एट, डिस्टेंस कितनी आएगी five R by two, five R by two का स्क्वायर करोगे बेटा तो twenty five R square by four, right. इसको आपको सॉल्व करना है तो फोर से कट कर दो, ये टू आ गया बेटा। एंड then F two की वैल्यू अगर अपन सॉल्व करें यहाँ से तो एफ टू आ जाएगा हमारे पास F two is equal to G M small m by R square बेटा बाहर आ गया, ब्रैकेट में आ जाएगा one by nine minus one by fifty, ठीक है, one by nine minus one by fifty. तो इसमें आपको एलसीएम लेना है अब, ठीक है, एलसीएम लोगे तो बाकी तो देखो रेशियो पूछा है तो G M by R square ये वाला जो पार्ट है ना ये इससे कट जाएगा, यहाँ तो वन बाई नाइन आएगा और यहाँ पर देखो one by nine minus one by fifty आ रहा है, तो एलसीएम लोगे तो नाइन इंटू फिफ्टी कर दो और इधर फिफ्टी माइनस नाइन मतलब फोर्टी वन आ जाएगा। तो इन दोनों को डिवाइड करोगे तो one by nine by forty one right into nine by into nine into fifty, तो नाइन से नाइन कैंसिल आउट हो जाएगा और वैल्यू कितनी आ जाएगी फिफ्टी बाय फोर्टी वन। तो हमसे F one by F two की वैल्यू यहाँ पर पूछी है, तो फिफ्टी बाय फोर्टी वन इसका आंसर आ जाएगा बेटा। तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन थर्ड हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर एटी हो गया, अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं बेटा। 81, given below are two statements, one is labelled as assertion, assertion reason का क्वेश्चन है ये। असर्शन फर्स्ट मतलब जो ए है उसको देखते हैं अपन। The escape velocities of planet A and B are same, but A and B are of unequal masses. ठीक है, मास तो डिफरेंट है लेकिन एस्केप वेलोसिटी सेम है। एस्केप वेलोसिटी आप जानते हो बेटा V E equals to under root two G M by R होता है। अब कह रहा है कि एस्केप वेलोसिटी तो सेम है लेकिन मास डिफरेंट है, मास डिफरेंट होगा तो रेडियस भी डिफरेंट होनी पड़ेगी, ठीक है, क्योंकि root of M by R जो है वो दोनों के लिए सेम होना चाहिए, तभी एस्केप वेलोसिटी सेम होगा बेटा। तो इसका मतलब अगर पहले ऑब्जेक्ट का मास m1 है, दूसरे ऑब्जेक्ट का मास m2, पहले ऑब्जेक्ट की रेडियस r1, दूसरे ऑब्जेक्ट की रेडियस r2 है, तो मैं लिख सकता हूं अगर v same है तो root of m1 by r1 equals to root of m2 by r2 means m1 by r1 is equal to m2 by r2। अगर ऐसा है तो ठीक है, इसके वेलोसिटी सेम होगा। तो चलिए ठीक है, असर्शन कह रहा है, चलो आगे बढ़े, देखते हैं रीजन पे चलो। The product of their masses and radii must be same, m1 r1 equals to m2 r2। नहीं, m1 r2 equals to m2 r1 होता तो इसको सेटिस्फाई कर जाता, ये बात इसकी सही हो जाती, लेकिन ये तो गलत हो गया। तो इसका मतलब असर्शन तो सही है लेकिन रीजन क्या बेटा रॉन्ग है, तो इसका सेकंड बेटा करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलें। हाँ बेटा question number 82, A geostationary satellite is orbiting around an arbitrary planet P at a height of 11 r above the surface of P. R being the radius of P, the time period of the another satellite in hours at a height of 2r from the surface of P is, ठीक है। P has the time period of rotation of 24 hours. तो P जो सेट, जो सैटेलाइट है उसकी सेंटर से डिस्टेंस कितनी हो जाएगी 12 r planet से, ठीक है। और जो दूसरा सैटेलाइट है उसकी सेंटर से डिस्टेंस हो जाएगी 3r, और उसका हमें टाइम पीरियड पूछा है यहाँ पर, है ना, टाइम पीरियड ऑफ रोटेशन पूछा है। As we know T square proportional to R cube, दूसरे का टाइम पीरियड टी टू अज्यूम कर लूँ, पहले वाले का टी वन है, तो T two by T one की whole power two is equal to R two by R one whole power three. बस इस फॉर्मूला में वैल्यू रखनी है और इसे आंसर फाइंड करना है। तो सिंपल सा क्वेश्चन है, देखो T two by T one, T one की वैल्यू कितनी है, ट्वेंटी फोर है बेटा, होल पावर टू, are to कितना है, are to है दूसरे वाले केस के अंदर टू are और आर, मतलब सेंटर से डिस्टेंस हो जाएगी थ्री are, और आर वन कितना आ जाएगा ट्वेल्व आर, होल पावर कितना है थ्री, आर से आर कैंसिल आउट हो गया, थ्री से कैंसिल आउट कर दो फोर, वन बाय ये आ जाएगा वन बाय फोर की पावर थ्री। अब ये टू है इधर पावर अंडररूट कर दीजिए तो T two is equal to ये ट्वेंटी फोर इधर आ जाएगा ट्वेंटी फोर, और इसकी फोर की पावर थ्री की पावर वन बाई टू हो जाएगा तो ये आ जाएगा टू की पावर थ्री, तो ट्वेंटी फोर बाई ये एट आ गया और यहाँ से वैल्यू आ जाएगी थ्री आवर्स। तो दूसरे सैटेलाइट का जो टाइम पीरियड है बेटा रोटेशन का वो थ्री आवर्स आ जाएगा, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं बेटा। The electric field in a region is given by, electric field given है बेटा आपको, ठीक है, ई नॉट की वैल्यू गिवन है। The flux of this field a rectangular surface of area 0.4 metre square parallel to the YZ plane is, YZ plane के पैरेलल जो है वो फील्ड कितना है, है ना। अच्छा, वाईजेड जो एक्सिस है उसके पैरेलल एक प्लेन है, तो वाईजेड के पैरेलल अगर कोई प्लेन है तो उस प्लेन का जो एरिया वेक्टर होगा वो एक्स एक्सिस के अलोंग होगा ना। तो जो फ्लक्स होगा वो एक्स एक्सिस वाला जो फ्लक्स है, एक्स डायरेक्शन वाला जो फ्लक्स है उसी को ही कंसीडर करना, मतलब एक्स डायरेक्शन वाला जो फील्ड है उस फेस को क्रॉस करेगा तो उसके क्रॉसपॉन्डिंग जो फ्लक्स आएगा उसी को हमें फाइंड आउट करना है, क्योंकि दूसरे फील्ड का तो फ्लक्स क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा बेटा। तो यहाँ एक्स डायरेक्शन वाला फील्ड बेटा केवल two by five E naught है, है ना, इसी का, इसी के कारण ही फ्लक्स हमें फाइंड आउट करना है। एरिया हमें गिवन है देखो, तो फ्लक्स आ जाएगा simply E into A, E की जगह क्या रखोगे two by five E naught, ये तो इलेक्ट्रिक फील्ड आ गया, इनटू में ए कितना है 0.4 देखो, और ई नॉट की value four into ten to the power three दे रखी है एस आई के अंदर, तो two by five into four into ten to the power three into में जीरो पॉइंट फोर, है ना, जीरो पॉइंट फोर। इसको सॉल्व करना बस, ये पॉइंट फोर हट जाएगा, ये पावर टू आ जाएगा बेटा यहाँ से, तो यहाँ से कितना आया four into two eight, eight into four मतलब thirty two, hundred by five से डिवाइड कीजिए, सिक्स आ गया, फोर आ गया, सिक्स फोर्टी, सिक्स फोर्टी। अच्छा, इसमें जो वैल्यू है वो हमें किस में दे रखी है, एन एम स्क्वायर पर कुलाम में दे रखी है, ठीक है, कोई इशू नहीं है यहाँ पर, ये न्यूटन पर कुलाम में है, ठीक है, तो उसमें कोई इशू नहीं है यहाँ पर, राइट। वैसे इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू हम जानते हैं, ये देखो न्यूटन पर कुलाम मीटर स्क्वायर, तो ये स्मॉल एन कैपिटल एन है ये एक्चुअल में, तो 640 न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कुलाम, तो ये हमारा आंसर आ जाएगा फ्लक्स के लिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
देखो बेटा, find out the surface charge density at the intersection point of x equals to 3 meter plane and x axis in the region of uniform line charge of 8 nanocoulomb per meter lying along the z axis in the free space. बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। देखो आपके पास ये x axis है, ये y axis है, z axis किस तरफ आ जाएगा, बाहर की तरफ आ जाएगा। तो एक लाइन चार्ज कुछ यूं रखा हुआ है बाहर की तरफ, और इस लाइन चार्ज के कारण फील्ड एग्जिस्ट करेगा, वो हम जानते हैं टू के लैम्डा बाय are होगा, आर परपेंडिकुलर डिस्टेंस पर। लेकिन ये कह रहा है कि एक प्लेन है यहां पर, और वो जो प्लेन है ना वो x बराबर थ्री मीटर पर है, मतलब कोई डिस्टेंस x consider कर लेते हैं अपन। यहां पर ये प्लेन है, एक्चुअल में ये मेटल है, मेटल सरफेस है। यहां पर इस क्वेश्चन की लैंग्वेज में थोड़ा सा फॉल्ट है, ये एक मेटल सरफेस है, लार्ज सरफेस है मेटल, ठीक है। तो बेटा यहां पर ये लाइन चार्ज दे रखा आपको, ये वाला, ये ऐसे जा रहा है अंदर की तरफ, तो इस लाइन चार्ज के कारण ये, ये, ये मेटल सरफेस है यहां पर, ठीक है, ठीक है बेटा। अब इस मेटल सरफेस के इस तरफ देखा जाए ना तो कोई फील्ड एग्जिस्ट नहीं करेगा, क्योंकि अंदर जो चार्ज है इस चार्ज का फील्ड बाहर नहीं जाने देगा मेटल सरफेस। ये मेटल सरफेस लार्ज साइज का है, तो फील्ड बाहर जीरो होगा, ये कंफर्म है। बाहर जीरो होने का मतलब ये है कि यहां पर जो चार्ज डेंसिटी आएगी इसकी, मान लीजिए यहां पर चार्ज डेंसिटी माइनस का इस, इस पोजीशन पर, क्योंकि हमें इसी पोजीशन पे पूछा है एक्स बराबर थ्री, यहाँ पे चार्ज डेंसिटी मान लीजिए सिग्मा है, लेट से सिग्मा है, वैसे माइनस का सिग्मा है वैसे, तो इसके जस्ट अंदर देखा जाए तो फील्ड की वैल्यू जीरो होगी। तो इस सिग्मा के कारण यहां पर जो फील्ड आएगा that is sigma by epsilon naught, metal surface के कारण, और इस वायर के कारण यहां पे जो फील्ड आएगा that is two K lambda by R, है ना, आर डिस्टेंस ये वाली जो कि एक्स लिखा है मैंने। अब ये दोनों फील्ड एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे इस पॉइंट पर, तभी तो फील्ड जीरो होगा यहाँ पर बेटा। तो यहां से आपके पास सिग्मा की वैल्यू कितनी आएगी, अच्छा इसको मैं आ, ये जो के है इस के की वैल्यू को अपन एप्सिलॉन नॉट की टर्म्स में लिख देते हैं यहाँ पर, टू लैम्डा अपॉन में four pi epsilon naught R, right. Epsilon naught से एप्सिलॉन नॉट कैंसिल आउट हो गया और टू से ये टू कैंसिल आउट हो गया, टू पाई। Then sigma कितना आया हमारे पास, सिग्मा is equal to आ गया lambda by two pi R. और सिग्मा की वैल्यू कितनी है बेटा, लैम्डा की वैल्यू कितनी है यहाँ पर, लैम्डा है एट नैनोकूलम। आंसर किसमें पूछा है, अच्छा नैनोकूलम पर मीटर स्क्वायर में पूछा है, तो ये एट आ गया नैनोकूलम के अंदर है, by two pi, two into pi की वैल्यू आप जानते हो थ्री पॉइंट वन फोर होता है, और रेडियस are जो है बेटा वो आपको दे रखी है थ्री मीटर, तो ये थ्री रख दो यहाँ पर, इसे कट करो, ये फोर, फोर अपॉन में थ्री पॉइंट वन फोर है, तो थ्री थ्री जा नाइन, फोर बाई नाइन ऑलमोस्ट पॉइंट फोर के अराउंड आएगी वैल्यू। तो ये आंसर इसका जो है वो करेक्ट ऑप्शन बेटा थर्ड हो जाएगा, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन था, लेकिन ये मेटल सरफेस है यहाँ पर, उसके अकॉर्डिंग हमें इसका जवाब देना था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं बेटा।
If one wants to remove all the mass of the earth to infinity in order to break it up completely, the amount of energy that needs to be supplied will be x by 5 gm square by r, where x is in <clears throat> x is round off to the nearest integer, m is the mass of the earth, r is the radius of the earth, g is the gravitational constant. बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है बेटा। एक क्वांटिटी होती है इसको हम बोलते हैं सेल्फ एनर्जी। तो कोई भी दो पार्टिकल जिनके मास m1 और m2 हैं, उनके बीच का सेपरेशन अगर r है तो इस सिस्टम की ग्रेविटेशनल एनर्जी होती है minus G M one M two by R. अब ऐसे छोटे-छोटे पार्टिकल्स को अगर आप पास ले लेके आओ और उससे अगर स्फीयर बना दो तो उस स्फीयर के अंदर बहुत सारे पेयर बनेंगे बेटा, उस पेयर की एनर्जी भी होगी ऑब्वियसली। तो एक सॉलिड स्फीयर की खुद की भी एनर्जी होती है, एक शेल की भी होती है, शेल अगर लें तो उसकी भी एनर्जी होगी, ठीक है। तो सॉलिड स्फीयर और शेल, शेल के लिए बात करें ना हम, आर रेडियस का शेल है, मास एम है, तो उसकी जो सेल्फ एनर्जी होती है that is minus G M square by two R, ये शेल की सेल्फ एनर्जी है। एंड सिमिलर वे से अगर स्फीयर सॉलिड होना तो सॉलिड स्फीयर की सेल्फ एनर्जी होती है minus three G M square by two R, five R, ठीक है, minus three G M square by five R, shell की minus G M square by two R, ये फर्क होता है थोड़ा सा। और अगर आपने, ठीक है, if one wants to remove all the mass of the earth to infinity, अगर आप इस अर्थ के मतलब छोटे-छोटे पार्टिकल्स कर दो और सबको बिखेर दो, इन्फिनिटी पे ले जाओ, तो इन्फिनिटी पे सबको सेपरेट कर दिया तो फाइनल एनर्जी कितनी होगी, जीरो होगी ना, फाइनल एनर्जी जीरो हो जाएगी। ये इनिशियल एनर्जी है इसकी, और फाइनल एनर्जी क्या कर दी, जीरो कर दी अगर आपने तोड़ दिया इसको। और work done by external agent जो होता है बेटा, U final minus U initial होता है, मतलब you final में से you initial को सब्ट्रैक्ट करोगे तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। Then work done किसके बराबर आ जाएगा, exactly plus three G M square by five R. इसको अगर आप लिखो यहाँ पर, देखो, कंपेयर करो, तो यहाँ पर क्लियरली पता लग रहा है जो x है बेटा, x की वैल्यू 5 के इक्वल आ जाएगी, है ना, है ना प्यारा क्वेश्चन। तो इस टाइप के क्वेश्चन भी आपसे एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, ऐसे पूछे भी जाएंगे, ठीक है। तो आप इस टाइप के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस जरूर करें बेटा, कैविटी वाले क्वेश्चंस, ठीक है, वेरिएबल डेंसिटी वाले क्वेश्चंस, इन दोनों चैप्टर से इस टाइप के क्वेश्चंस बहुत बार पूछे जा चुके हैं एग्जाम में, ठीक है बेटा। तो ये था आपका ELECTROSTATICS AND GRAVITATION से रिलेटेड, अ, ये क्वेश्चंस, ठीक है, जो JEE Main में आपसे पूछे जा चुके हैं। ओके, तो इनकी प्रैक्टिस कीजिए।
एक बार जरूर आप इन क्वेश्चंस को देख के जाइए, है ना, क्योंकि JEE Main में इस टाइप के क्वेश्चंस बार बार आ रहे हैं, इसका मतलब कहीं ना कहीं उनका फोकस रहता है इन टाइप के क्वेश्चंस पे। तो आप इनके क्वेश्चंस की प्रैक्टिस अच्छे से कीजिए, आप डेफिनेटली अच्छा स्कोर करेंगे बेटा, ठीक है। I hope आपको आ, ये क्वेश्चंस समझ में आए होंगे, ठीक है, और नहीं आए हैं तो एक बार आप वापस रिवाइंड करना, क्वेश्चंस को वापस देखना, समझना वापस, अच्छे से प्रयास करना बेटा। ओके, चलिए, thank you.